Good afternoon, good morning and welcome to all. आप सभी लोगों का आज की क्लास में स्वागत है। <clears throat> आज का जो हमारा सेशन है उसका जो पर्पज है वो है कि 2021 में प्रारंभिक परीक्षा में जो सवाल पूछे गए हैं उस उन सवालों के को थोड़ा सा समझें, उसकी अंडरस्टैंडिंग बनाएँ और साथ ही साथ हम अगले साल के लिए तैयार हों, है ना। नेक्स्ट ईयर के लिए हमको क्या दिशा होनी चाहिए हमारे प्रिपरेशन की, उन सारे पक्षों को भी समझना हमारे लिए जरूरी है। इस संदर्भ में मैं आपके साथ ज्योग्राफी, भूगोल और पर्यावरण से जुड़े हुए लगभग 27 सवाल हैं जो इस प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए हैं, उसकी चर्चा मैं आपके साथ करूँगा। क्लियर है? अब हम करेंगे क्या, हमारा पर्पस क्या है? तो हम इस चर्चा में, इस डिस्कशन में हमारा फोकस ये होगा कि केवल क्वेश्चन पे फोकस ना करें। मतलब क्वेश्चंस का डिस्कशन तो करना है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन उसका पर्पस क्या है? उसका पर्पस ये भी है कि अगले साल के लिए हम तैयार हों। अगले साल के लिए कैसे तैयार हों? हम समझने का प्रयास करें कि जो सवाल बनाए जा रहे हैं, जो पूछे जा रहे हैं, वो सवाल की प्रकृति क्या है, उसका नेचर क्या है। एक तो इस बात को भी समझना, ताकि जो हम नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं या जो बच्चे इस साल एग्जामिनेशन दिए हैं उनको तो समझ उनकी तो बनेगी ही, लेकिन जो अगले साल प्रिपरेशन कर रहे हैं बच्चे उनके लिए भी एक मार्गदर्शन होगा कि अगर हम एनवायरनमेंट को अप्रोच कर रहे हैं, ज्योग्राफी को अगर हम अप्रोच कर रहे हैं तो हम कैसे करें, है ना, क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, कहां से पढ़ें, ऐसे बहुत सारे इश्यूज। तो इन 27 सवालों से हम कोशिश करेंगे, एक कह सकते हैं कि यूपीएससी की भी साइकोलॉजी को समझना कि ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट के संदर्भ में वो किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछ रहा है, है ना, और सोर्सेज क्या क्या है, है ना, कहां से सोर्सेज हैं, ताकि उन सोर्सेज का थोड़ा सा एक समझदारी बने तो अपने प्रिपरेशन के समय या अपने प्रिपरेशन के स्तर पे उन सोर्सेज को भी थोड़ा खंगालने का हम प्रयास करें। क्लियर है? इस संदर्भ में मैं आपके साथ क्वेश्चंस डिस्कस करूँगा और क्वेश्चंस डिस्कस करने के साथ साथ कुछ स्रोतों की भी चर्चा करूँगा कि ये क्वेश्चन बनाते समय किन स्रोतों का इस्तेमाल किया गया है, वो सोर्सेज क्या है। हमारी रिसर्च टीम ने काफी दिनों तक मेहनत किया है ना, हर साल हम रिसर्च करते हैं ताकि हम समझें कि जो इवैल्यूएटर्स हैं, जो क्वेश्चंस बनाने वाले हैं यूपीएससी में, वो क्या-क्या स्रोतों का इस्तेमाल कर रहे हैं, है ना, उनके रेफरेंसेस क्या-क्या हैं। तो इस संदर्भ में हम लोगों ने उस पर भी काफी रिसर्च किया है, तो मैं आपके साथ उस पर भी चर्चा करूँगा, है ना, उस रेफरेंसेस को बताता हुआ आगे बढ़ूँगा। इसके अलावा हमारा जो Vision IAS का टेस्ट है, जो हम लगातार पूरे साल भर कंडक्ट करते हैं, है ना, और काफी पॉपुलर है थ्रू आउट द कंट्री, उसका मतलब काफी उसमें बच्चे इनरोल्ड हैं, तो उसका भी मैं बीच-बीच में रेफरेंस आप लोगों को देता रहूंगा कि ये टॉपिक जो है हम लोगों ने भी माना था कि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, तो उस संदर्भ में हमने भी वहां से सवाल बनाए थे, है ना, ताकि आपको अलाइन करें, मतलब आप समझें कि क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करना भी बड़ा जरूरी है पढ़ने के साथ साथ। क्लियर है? तो शुरू करते हैं।
भूगोल से शुरू करता हूँ, ज्योग्राफी के सेक्शन से शुरू करता हूँ और ज्योग्राफी के सेक्शन से शुरू करते हुए पर्यावरण के सेक्शन तक आएँगे। लेकिन शुरू करने से पहले एक छोटा सा ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग थोड़ा सा हमारा सिलेबस का होना चाहिए कि जो 12 सवाल लगभग भूगोल से इस साल पूछे गए हैं, है ना, 12 है, करंट अफेयर्स के सवाल को छोड़ देता हूँ और एक दो सवाल जो पर्यावरण के साथ ओवरलैप है तो उनको पर्यावरण के सेक्शन में ही रहने दिया है। तो 12 सवाल ऐसे आ, मेरे आइडेंटिफिकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जो ज्योग्राफी के एरिया में, डोमेन में आते हैं, उन क्वेश्चंस की प्रकृति क्या है, नेचर क्या है, और नेचर को समझने के लिए थोड़ा सा सिलेबस कि यार ये सिलेबस है, इस सिलेबस से जनरली पूछेगा, तो हमारे मन मस्तिष्क में सिलेबस को लेके कोई कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, है ना। हमारा सिलेबस लगातार हमारे दिमाग में बना रहना चाहिए कि हम एक टॉपिक देखें, टॉपिक देखते ही यार इस टॉपिक को ना मुझे प्रभावी तरीके से रिसर्च करना है, क्या करना है अभी उसको देखते हैं। क्लियर है? तो थोड़ा सा सिलेबस की चर्चा और सिलेबस के संदर्भ में क्वेश्चंस की प्रकृति। जब क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे तो मैं आपको बताऊँगा ये क्वेश्चन कैसा है, फंडामेंटल नेचर का है या इंफॉर्मेशन नेचर का है, मैप बेस्ड क्वेश्चन है। तो इस संदर्भ में ज्योग्राफी के संदर्भ में मैं आपसे चर्चा करूँगा और ज्योग्राफी में जो क्वेश्चंस हैं उसको डिस्कस करने से पहले थोड़ा एक सिलेबस की समझदारी और सिलेबस के हिस्से में अगर हम बात करें या सिलेबस के डायरेक्शन में बात करें तो देखेंगे कि सिलेबस को देखते हुए क्या यूपीएससी ने सवाल बनाए हैं, अगर सवाल बनाए हैं तो प्रकृति क्या है। तो दो, दस बारह क्वेश्चंस यूपीएससी के द्वारा इस साल पूछे गए हैं, वो अलग अलग डोमेन से हैं, है ना। आर्थिक भूगोल को लेकर भी सवाल पूछा गया है, मैप से भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, फिजिकल ज्योग्राफी का जो कॉन्सेप्ट है उससे जुड़े हुए पक्षों के ऊपर भी सवाल बनाया गया है। यानी कि कॉन्सेप्ट बेस्ड भी क्वेश्चंस हैं, इंफॉर्मेशन बेस्ड भी क्वेश्चंस हैं और बहुत सारे सवाल ऐसे हैं जो करंट के साथ जोड़ के भी बनाए गए हैं, है ना, करंट अफेयर्स के साथ भी उनको जोड़ा गया है। तो इस संदर्भ में देखते हैं उन सवालों को और एक दिशा बनाने की कोशिश करते हैं कि जो बच्चे नेक्स्ट ईयर के लिए भी देख रहे हों वो समझें कि भूगोल को लेकर हमारी रणनीति क्या होनी चाहिए। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। <clears throat> देखिए, भूगोल का जो सिलेबस है, ज्योग्राफी का जो सिलेबस है, अगर हम प्रारंभिक परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से कहें तो केवल तीन शब्दावली उसमें लिखा हुआ है। हमको क्या पढ़ना है? भारत और विश्व का भूगोल, है ना। प्रारंभिक परीक्षा में जो सिलेबस यूपीएससी ने दिया है, भारत तथा विश्व का भूगोल। भारत तथा विश्व के भूगोल में हमको क्या पढ़ना है? प्राकृतिक, सामाजिक और आर्थिक भूगोल। बस इतने तीन शब्दों के साथ जो है वो स्टेटमेंट क्लोज कर दिया गया है। तो आपको करना क्या है कि हम केवल प्रारंभिक परीक्षा के लिए तो तैयारी नहीं करेंगे, हम प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा दोनों के लिए तैयारी करेंगे। तो हमेशा जब भी आप प्रारंभिक परीक्षा का सिलेबस रखें तो उसके साथ साथ भूगोल के मुख्य परीक्षा का भी सिलेबस अपने पास रख लें। उससे जो एक कह सकते हैं जो एक्सप्लेनेशन है या भूगोल के सिलेबस में जो तीन बातें हैं, इनको मुख्य परीक्षा में थोड़ा विस्तार दिया गया है और विस्तार दिया गया है तो हमारी समझ उससे थोड़ी बढ़ती है कि हमको इन इन आयामों पे तैयार करने की जरूरत है। तैयार कैसे करें, अभी सवालों के माध्यम से देखते हुए आगे बढ़ेंगे।
को क्या है मुख्य परीक्षा में? तो विश्व के भौतिक भूगोल की मुख्य विशेषताएँ। यहाँ है ना, भारत तथा विश्व का भूगोल, प्राकृतिक, सामाजिक और आर्थिक। तो ये कह रहा है भौतिक भूगोल। तो भौतिक भूगोल का मतलब प्राकृतिक भूगोल ही है। तो हमको क्या पढ़ना है? विश्व के भौतिक भूगोल की विशेषताएँ, पर्वत, पठार, मैदान, है ना, ज्वालामुखी, भूकंपीय गतिविधियाँ, जो महत्वपूर्ण फ़िज़िकल फीचर्स हैं हमको उसको भौतिक अध्ययन या भौतिक भूगोल का अध्ययन करना है। इस भौतिक भूगोल के अंदर हमको जो है जलवायु के का भी अध्ययन करना है, चक्रवात कैसे बनते हैं, पछुआ पौने क्या होती हैं, है ना, व्यापारिक पौने क्या होती हैं, जेट धारा क्या होती है, मानसून क्या होता है, हमारा वायुमंडल कैसा बना है, वायुमंडल का स्ट्रक्चर कैसा है, वायुमंडल में कंपोजिशन क्या है, किन किन गैसेस से बना हुआ है, हमारे पृथ्वी का ऊष्मा बजट क्या है। बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं जो इस भौतिक भूगोल के तहत आते हैं। यहाँ पर भी यूपीएससी ने उसको डिकोड नहीं किया, बहुत विस्तार नहीं दिया है, लेकिन इसको आपको डिकोड करना है है ना, भौतिक भूगोल। विश्व भर के मुख्य प्रकार प्राकृतिक संसाधन प्राकृतिक संसाधन नेचुरल रिसोर्सेज, चाहे वो वनस्पति हो सकता है, चाहे पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, कुछ भी हो सकता है। मतलब बायोटिक रिसोर्सेज हो सकता है, एबायोटिक रिसोर्सेज हो सकता है, मतलब जैविक और अजैविक। अजैविक में हो सकता है कि खनिज संसाधन हो, मेटल, नॉन मेटल्स, इस तरह से जो प्रमुख संसाधन है उसका वितरण आपको देखना है एशिया, भारत, भारत के उपमहाद्वीप में। मूल फोकस इसका ये है, साउथ एशिया और एशिया और भारत। विश्व, भारत के सहित विभिन्न भागों में प्राथमिक, द्वितीय और तृतीयक सेक्टर, कृषि का सेक्टर, मैन्युफैक्चरिंग का सेक्टर, सेवा सेक्टर, इसके बारे में भी आपको समझ बनानी है, ठीक है। इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण यहाँ पर शब्दावली रखी गई है, भूकंप, सुनामी, ज्वालामुखी, चक्रवात, है ना, इन सारी चीजों की समझ हमारी होनी चाहिए, देश के स्तर पर भी, मतलब भारत के स्तर पर भी और वैश्विक स्तर पर भी। इसके अलावा भौगोलिक विशेषताएँ और उन, और कुछ स्थान, जो भी किसी जगह की भौगोलिक विशेषताएँ हैं, कहीं पर्वत है, पठार है, मैदान है, तो उसकी विशेषताएँ क्या हैं, उसकी जलवायु कैसी है। भौतिक विशेषताओं के संदर्भ में दुनिया भर में अगर हम देखें तो 11-12 प्रकार की जलवायु पाई जाती है, मूलतः 11 प्रकार की जलवायु पाई जाती है। तो भौगोलिक विशेषताओं का मतलब है कि दुनिया के कुछ भागों में ठंड के दिनों में वर्षा होती है, कुछ भागों में गर्मी के दिनों में वर्षा होती है, कुछ भागों में पूरे साल भर वर्षा होती है। ये क्या है? भौगोलिक विशेषताएँ हैं। जिस भूगोल में अवस्थित हैं, कहीं पर साल भर वर्षा हो रही है, कहीं पर केवल गर्मी गर्मी के दिनों में वर्षा हो रही है, है ना, और कहीं पर ठंड में वर्षा हो रही है, ठंडी में तो बहुत कम वर्षा होती है, और कहीं पर केवल ठंड में ही वर्षा होती है, तीन चार महीने ठंड में वर्षा ही होती रहती है, लगभग लगभग सौ डेढ़ सौ सेंटीमीटर का रेनफॉल वहां हो जाता है तीन चार महीनों में। ये क्या है? भौगोलिक विशेषताएं।
ऐसा क्या है, ऐसी क्या स्थितियाँ परिस्थितियाँ जनरेट हो रही हैं। तो वो कह रहा है कि कुछ भौगोलिक स्थान और उनके भौगोलिक विशेषताएँ और उनके स्थान के संदर्भ में आपको बताना पड़ेगा। तो हम इसका सिंपल मतलब है ग्यारह प्रकार की दुनिया भर में जलवायु है, उस पार्टिकुलर स्थान को बता देंगे। ऐसे कुछ पक्षों को आपको देखना है। ऐसे ही कुछ भौगोलिक विशेषताओं में जल स्रोत, पानी का प्रारंभिक परीक्षा में एक सिंपल सवाल पूछा भी है, है ना, जल संसाधन के संदर्भ में। हिम आवरण, जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज, ग्लेशियर्स, ये सब पक्ष है, महत्वपूर्ण एरिया है। प्रारंभिक परीक्षा में भी बनता है, मुख्य परीक्षा में बनता है। तो हिम आवरण को लेकर इस बार तो सवाल नहीं बना है प्रारंभिक परीक्षा में, लेकिन बनने की संभावना हर साल प्रबल रहती है, है ना। और वहाँ से नहीं बना है, लेकिन जलवायु परिवर्तन से जुड़े हुए अन्य जो पक्ष हैं, जैसे कि प्रदूषण है, जो कि पर्यावरण में हम कवर करेंगे, वहाँ पर तो सवाल बना ही बना है। तो जब हम हिमावरण की बात करते हैं या उससे जुड़े हुए क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं, तो उस संदर्भ में उसके प्रभाव, उससे जुड़ी हुई चुनौतियाँ, जैसे खास करके पॉल्यूशन से रिलेटेड इश्यूज हैं, उस पर सवाल बनते हैं। वनस्पति बनता है, है ना। अभी भी देखेंगे दो प्रकार के जो क्षेत्र हैं, या कह सकते हैं कि उष्णकटिबंधीय जो वर्षावन है और सूडान टाइप ऑफ क्लाइमेट है, है ना, या सूडान घास के मैदान कह सकते हैं या उष्णकटिबंधीय घास के मैदान कह सकते हैं, एक प्रकार की वनस्पति है या एक क्षेत्र है जहाँ इस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। यूपीएससी ने दो सवाल पूछ लिए इस साल वहाँ से। तो कहने का ये मतलब है कि केवल ये देखेंगे तो भूगोल के सिलेबस की समझ नहीं बनेगी, मुख्य परीक्षा के सिलेबस को देखेंगे तो ज्यादा प्रभावी तरीके से उसको प्रारंभिक परीक्षा में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लियर है? ये मैं आपको बताना चाहता हूं। अब हम क्वेश्चंस को चलते हैं, क्वेश्चंस की तरफ, ठीक है। क्वेश्चंस को लेकर डिस्कशन करते हैं और समझदारी बनाते हैं कि यूपीएससी किस प्रकार के सवाल जो है बना रहा है। एक जो बात मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं बड़ी गंभीरता के साथ, वो ये है कि लास्ट ईयर या अगर हम पिछले तीन चार सालों के पेपर को देखें तो इस साल का पेपर थोड़ा ट्रिकी नजर आता है। ये नहीं कहूंगा कि बहुत टफ है, ट्रिकी है। ट्रिकी सेंस में है कि इस बार काफी सारे सवाल जो है वो कॉन्सेप्चुअल नेचर के पूछे गए हैं। कॉन्सेप्चुअल नेचर का मतलब है कि आपकी उस सब्जेक्ट पे पकड़ मजबूत होनी चाहिए, उसका कॉन्सेप्ट बहुत ही बेहतर होना चाहिए। और साथ ही साथ ट्रिकी इस संदर्भ में भी है कि कॉन्सेप्ट के साथ साथ लगातार आपको कॉन्स्टेंटली इश्यूज के टच में भी रहने की जरूरत है। आपको अपने आंख, नाक, कान सब खुले रखने हैं। जो चीजें आपके आसपास हो रही हैं उससे ज्ञान लगातार अर्जित करते रहना है, अपने आप को अपडेट करते रहना है। यूपीएससी ने इस 2021 के इस पेपर में इस बात को लगातार आपको चेक किया है। हम लोग लगातार पिछले सालों से कह रहे हैं कि कॉन्सेप्ट पे फोकस करें और कॉन्सेप्ट को डायनामिक बनाएं, उस कॉन्सेप्ट को आज के संदर्भ में जोड़ें और आज की जो परिस्थितियाँ हैं, चुनौतियाँ हैं, उसके संदर्भ में जो भी इश्यूज आ रहे हैं उसके साथ लगातार जोड़ते रहें। क्लास में लगातार हम इस बात पे फोकस करते हैं, लगातार इस बात पे कहते हैं बच्चों को कि इसके लिए तैयार रहें, है ना, इस तरह से सब्जेक्ट को अप्रोच करें। इस साल का पेपर उसी दिशा में बढ़ता हुआ एक कदम है और भविष्य में भी मुझे लगता है कि इस तरह के पेपर जिसमें कॉन्सेप्चुअल और डायनेमिज्म के साथ बनाए हुए सवाल, जिसमें कॉन्सेप्ट को भी चेक किया जा रहा होगा और सर्टेन इंफॉर्मेशंस भी उसमें लोडेड होंगे, ऐसे सवालों की संख्या आने वाले समय में भी बढ़ेगी। क्लियर है? देखते हैं सवाल। सवालों के माध्यम से आप उस बात को और बेहतर तरीके से समझ पाएँगे। देखिए, बारह क्वेश्चन है टोटल ज्योग्राफी में। जो एक सवाल, जो पहला सवाल है इसमें, वो पर्माकल्चर के बारे में है, है ना। स्थायी कृषि पारंपरिक रासायनिक कृषि से किस तरह भिन्न है, है ना, ये सवाल आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्या है पर्माकल्चर का। देखिए, यहाँ पर यूपीएससी ने आपसे क्या जानना चाहा कि स्थायी कृषि पारंपरिक रासायनिक कृषि से कैसे डिफरेंट है। तो मान लीजिए कि ये जो पारंपरिक रासायनिक कृषि है, ये पारंपरिक रासायनिक कृषि वाला जो टॉपिक है, ये तो आप देखते ही बड़े आराम से बता देंगे। पारंपरिक रासायनिक कृषि को देखते ही कंफ्यूजन नहीं होगा, हाँ केमिकल्स का बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है तो उस संदर्भ में आप बड़े आराम से कह सकते हैं। लेकिन पर्माकल्चर, अगर ये शब्द क्लियर नहीं होगा तो आगे के कोई भी स्टेटमेंट आप नहीं ले पाएँगे, है ना, किसी भी स्टेटमेंट पर प्रभावी तरीके से वर्कआउट नहीं कर पाएँगे। तो इस संदर्भ में क्या क्लियर होना चाहिए? पर्माकल्चर। अगर पर्माकल्चर क्लियर है, है ना, पर्माकल्चर अगर प्रभावी तरीके से क्लियर है तो आप बड़े आराम से इस बात को बता पाएँगे या इस क्वेश्चन को हल कर पाएँगे। तो हम थोड़ा सा बस पर्माकल्चर को समझ लेते हैं, उसके बाद ये टॉपिक अपने आप, यानी कि ये स्टेटमेंट अपने आप ही डिकोड हो जाएगा। पर्माकल्चर क्या होता है? एक प्रकार का कह सकते हैं कि आज जो चुनौतियाँ हैं जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में, जो चैलेंजेस हैं फूड सिक्योरिटी को लेके, उसमें हम एक सतत विकास की अवधारणा की चर्चा कर रहे हैं या सतत सस्टेनेबल एग्रीकल्चर साथ चाहते हैं। सतत अवधारणा या कह सकते हैं कि सस्टेनेबल एग्रीकल्चर कृषि के के संदर्भ में एक ऐसी स्थिति जहाँ पर जल, वायु, लैंड ये सब बेहतर रहे, किसान की पैदावार बेहतर रहे और ओवरऑल जो इकोसिस्टम है उस पर उसका हानिकारक प्रभाव कम पड़े। लेकिन जब हम देखते हैं केमिकल फर्टिलाइजर बेस्ड एग्रीकल्चर को, तो हम उसके, हमको उसके ड्रॉबैक्स नजर आते हैं। ड्रॉबैक्स क्या नजर आते हैं? जो भी chemical based fertiliser based agriculture है वो तीन चीजों का इस्तेमाल जरूर करेगा। एक high yielding variety of seeds, दूसरा उस high yielding variety of seeds के लिए खूब सारे फर्टिलाइजर का इस्तेमाल होगा, nitrogen, phosphorus, potash based chemical fertilisers का, और तीसरा बिना इरिगेशन के ये high yielding variety of seeds बहुत बेहतर रिस्पॉन्ड नहीं करती है। इसका मतलब है कि आपको खूब सारे इरिगेशन की भी जरूरत पड़ेगी। और इस पूरी प्रक्रिया में एक ऐसी स्थिति है जहाँ पर इम्बैलेंस क्रिएट हो रहा है। पंजाब और हरियाणा जैसे राज्य जहाँ पर सालाना वर्षा 100 सेंटीमीटर से भी कम होती है और वहाँ पर गेहूँ उगाना आसान है, धान उगाना प्रकृति नहीं कह रही है। प्रकृति कह रही है कि जहाँ पर 150 200 सेंटीमीटर सालाना रेनफॉल होगा, वहीं पर धान उगना चाहिए। लेकिन आज पंजाब और Haryana one of the major producer है राइस के। कैसे? Chemical fertiliser, high yielding variety of seeds और इरिगेशन। उसका परिणाम हमको क्या नजर आ रहा है? उसका परिणाम ये नजर आ रहा है कि पंजाब के अधिकतर डिस्ट्रिक्ट डार्क डिस्ट्रिक्ट्स हैं। डार्क का मतलब है जिनका हर साल वाटर लेवल लगातार नीचे चलता चला जा रहा है। क्या ये क्या ये सस्टेनेबल एग्रीकल्चर है? नहीं है। तो इसकी जगह हमको एक परमा एग्रीकल्चर या परमानेंट एग्रीकल्चर की प्रैक्टिसेस को प्रमोट करना पड़ेगा। एक ऐसी कृषि जो पर्यावरण के अनुकूल है। और सस्टेनेबल सततता का क्या है concept? Meeting the needs of present generation without compromising the needs of future generation. आज के जनरेशन की जरूरतों को भी पूरा करना और उस संसाधन को भविष्य के लिए भी संजो पाना। ग्राउंड वाटर का लगातार इस्तेमाल करना और उसका लगातार हास होना, उसका नीचे जाना, क्या हम भविष्य के लिए उस क्षेत्र में कृषि को सतत बना पाएँगे? नहीं, चुनौतियाँ हैं। Over use of fertilizers, Punjab और हरियाणा देश में सबसे ज्यादा फर्टिलाइजर इस्तेमाल करने वाले राज्य हैं। ओवर यूज ऑफ फर्टिलाइजर ने कॉन्टेमिनेशन को जन्म दिया है, खास करके लैंड कॉन्टेमिनेशन को। उससे न केवल एक जो प्रॉब्लम है कि फूड चेन में वो केमिकल हमारा हिस्सा बन चुके हैं फूड वेब का, बल्कि साथ ही साथ ओवरऑल लैंड डिग्रेडेशन को भी जन्म दिया है। क्या ये सततता है? नहीं है। तो हमको क्या करना पड़ेगा? इसके विपरीत कार्य करना पड़ेगा। जो हम अभी कर रहे हैं इसको पूरे प्रोसेस को रिवर्स करना पड़ेगा, और रिवर्स करने में हमको पर्यावरण अनुकूल प्रैक्टिसेस को अपनाना पड़ेगा। हमको ऑर्गेनिक फार्मिंग पे जन को पे जोर देना पड़ेगा। हमको केमिकल बेस्ड फर्टिलाइजर्स की जगह ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स की तरफ बढ़ना पड़ेगा। हमको एग्रोक्लाइमेटिक कंडीशंस को समझना पड़ेगा कि एक प्रकृति है, नेचर है, उस नेचर ने डिटरमाइन किया है कि कहाँ ज्वार होगा, कहाँ बाजरा होगा, कहाँ पर धान की खेती होगी, कहाँ पर गेहूँ होना चाहिए। हमको उन चीजों को ध्यान में रखते हुए जो रीजन बेस्ड अप्रोच है कि इस क्षेत्र में ऐसे कृषि को अगर हम बढ़ावा देते हैं तो वो ज्यादा बेहतर होगा। जैसे मान लीजिए कि सूखाग्रस्त क्षेत्र है, राजस्थान का क्षेत्र है, तो वहां पर धान नहीं उगाया जाए, वहां पर ज्वार, बाजरा, रागी, चना, है ना, ऐसे प्रोडक्ट्स जो अपेक्षाकृत कम पानी लेते हैं। ये है परमा एग्रीकल्चर, परमानेंट एग्रीकल्चर। ऐसे कुछ प्रैक्टिसेस को प्रमोट करना, इसी को हम परमानेंट एग्रीकल्चर या परमा एग्रीकल्चर कहते हैं, जो कि पारंपरिक कृषि से भिन्न है। तो कैसे भिन्न है? अब पहला स्टेटमेंट देखिए। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि स्थायी कृषि एक धान्य कृषि पद्धति को हतोत्साहित करती है। एक धान्य मतलब मोनोकल्चर, एक धान्य का मतलब है मोनोकल्चर, एक ही फसल बार बार, उससे फसल की उपजाऊ, उससे लैंड की उपजाऊता तो खत्म हो जाएगी। तो उसका अल्टरनेटिव अपोजिट क्या होगा? आपको रोटेशन करना पड़ेगा, क्रॉप का रोटेशन होते रहना चाहिए लगातार। तो यहाँ पर स्टेटमेंट है स्थायी कृषि एक धान्य कृषि पद्धति को हतोत्साहित करता है, बिल्कुल करता है, क्योंकि ये प्रकृति के अनुकूल नहीं है, लैंड के अनुकूल नहीं है, है ना, ओवरऑल प्रोडक्टिविटी गिरता है इससे। तो इसकी जगह क्या होगा? एक धान्य की जगह एक जगह एक, एक धान या मोनोकल्चर की जगह रोटेशन ऑफ़ क्रॉप्स, उसको हमको प्रमोट करना पड़ेगा। किंतु पारंपरिक रासायनिक कृषि में एक धान्य कृषि पद्धति की प्रधानता है, तो ये बात तो ठीक है, लेकिन स्थायी कृषि एक धान्य कृषि पद्धति को हतोत्साहित करता है, बिल्कुल करता है। ये स्टेटमेंट ठीक है, जो कॉन्सेप्ट है उसके बेसिस पे तो ये खरा उतरता है। दूसरा स्टेटमेंट है, पारंपरिक रासायनिक कृषि के कारण, पारंपरिक रासायनिक कृषि यानी केमिकल बेस्ड फर्टिलाइजर्स के कारण जो हम एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस कर रहे हैं, उसके कारण मृदा की लवणता में वृद्धि हो रही है, हो सकती है, किंतु इस तरह की परिघटना स्थायी कृषि में दृष्टिगोचर नहीं होती है, नहीं होगी। जब हम इसका इस्तेमाल ही नहीं करेंगे, है ना, ये रासायनिक कृषि का हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे ही नहीं, तो कैसे दृष्टिगोचर होगा, कैसे दिखेगा? तो ये तो स्टेटमेंट ठीक लग रहा है कि जो परमा एग्रीकल्चर है वो ऐसे, यानी कि सॉइल का जो सैलिनिटी बढ़ रहा है, सॉइल का सैलिनिटी क्यों बढ़ता है, बहुत सारे कारण है, उसमें से एक जो महत्वपूर्ण कारण है वो ये है कि अगर हम ऐसे क्षेत्र में जहाँ खूब गर्मी पड़ रही है और अगर हम वहाँ पर खेतों को पूरा पानी से भर के रख रहे हैं, जैसे कि धान की खेती के लिए पंजाब हरियाणा के क्षेत्र में आप पूरा पानी से भर के रख रहे हैं, पानी का वाष्पीकरण हो जाएगा और पानी में जो नमक है वो नीचे जमीन में छूट जाएगा। आप कितना भी पानी उसमें भरते रहिए, पानी ऊपर जाएगा नमक नीचे रहेगा, पानी ऊपर जाएगा नमक नीचे रहेगा, धीरे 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 करके उस लैंड में लवणता या उसकी उष्णता बढ़ती चली जाएगी, वो सॉइल सेलाइन होता चला जाएगा और सेलाइन सॉइल इनफर्टाइल होता है, उसकी उपजाऊता लगातार कम होती रहेगी। ये सतत विकास नहीं है, ये सस्टेनेबल एग्रीकल्चर नहीं है, इसका विपरीत करना पड़ेगा, इसका रिवर्स करना पड़ेगा। क्लियर है? इसका रिवर्स क्या करना पड़ेगा? वैसे प्रोडक्ट जिससे लवणता की मात्रा ना बढ़े, है ना, लवणता की मात्रा ना बढ़े, उतना पानी डालने की जरूरत ही ना पड़े, उस रेट पे एवापोरेशन ही ना हो, और नहीं होगा तो उस पूरी प्रक्रिया में ऐसी स्थिति उत्पन्न नहीं होगी। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी ठीक है, सही कह रहा है ये स्टेटमेंट, परमा एग्रीकल्चर के कॉन्सेप्ट को प्रभावी तरीके से व्याख्या कर रहा है। तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि पारंपरिक रासायनिक कृषि अर्धशुष्क क्षेत्रों में आसानी से संभव है। पारंपरिक रासायनिक कृषि अर्धशुष्क क्षेत्रों में आसानी से संभव है। अर्धशुष्क का मतलब क्या हो गया? जहाँ पर सालाना वर्षा 100 सेंटीमीटर से कम होती है, 75 सेंटीमीटर होती है, 50 से 100 सेंटीमीटर के बीच में होती है। और मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि जो पारंपरिक रासायनिक कृषि है उसको तीन चीजें चाहिए, high yielding variety of seeds, chemical fertiliser और इरिगेशन, पानी। और ये कह रहा है कि पारंपरिक रासायनिक कृषि अर्धशुष्क क्षेत्रों में आसानी से संभव है। कैसे है? अगर पानी ही नहीं है तो संभव कैसे है? इसका मतलब ये स्टेटमेंट गलत है, बाकी तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। तो तीसरा तो यहाँ पर गलत लग रहा है कंप्लीटली, है ना, उस कॉन्सेप्ट के बिल्कुल विपरीत बात कर रहा है। चौथा स्टेटमेंट है मल्च। मल्च का मतलब है कि मान लीजिए कि आपने खेत से फ़सल काटी और मिट्टी का अपर्दन ना हो तो मान लीजिए कि आपने गेहूँ काटा या धान काटा तो धान की बालियों को आपने रख लिया और जो बचा हुआ हिस्सा है उसको आपने उसी खेत में रहने के लिए छोड़ दिया, उसको उसको एक प्रकार से उसको खेत को ढक दिया। क्यों ढक दिया? क्योंकि उससे अपर्दन ना हो, है ना? इरोजन के चीज़ें ना हो और ओवर एवापोरेशन ना हो, ज़मीन में थोड़ा सा मॉइस्चर बना रहे, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप मल्चिंग की प्रैक्टिस करते हैं। वही लिखा है, मल्च बनाने की प्रथा स्थायी कृषि में काफ़ी महत्वपूर्ण है। स्थायी कृषि में तो इसकी महत्ता है ही, मॉइस्चर को बना के रखता है, वाष्पीकरण को कम करता है, लवणता की मात्रा इस पूरी प्रक्रिया में सॉइल में कम हो जाएगा, तो बिल्कुल है, ये तो महत्वपूर्ण पार्ट हो जाएगा पर्माकल्चर का। किंतु पारंपरिक रासायनिक कृषि में ऐसी प्रथा आवश्यक नहीं है, वहाँ पर इस पर ज़ोर भी नहीं दिया जाता, तो ये स्टेटमेंट भी ठीक है। इसका मतलब है कि पहला स्टेटमेंट ठीक कह रहा है, दूसरा स्टेटमेंट ठीक कह रहा है और चौथा स्टेटमेंट भी ठीक है, तीसरा स्टेटमेंट गलत है। ध्यान से अब आप तीन, तीन चारों स्टेटमेंट्स को देखिए, क्या आपको ये स्टेटमेंट इंफॉर्मेशन बेस्ड लग रहे हैं या कॉन्सेप्चुअल बेस्ड? अगर आपको पर्माकल्चर का कॉन्सेप्ट क्लियर है तब यहाँ पर आप इन स्टेटमेंट को प्रभावी तरीके से समझ भी सकते हैं और जो गलत स्टेटमेंट है उसको एलिमिनेट भी कर सकते हैं। लेकिन अगर थोड़ा बहुत भी पर्माकल्चर को लेके समझ थोड़ा भी गड़बड़ हुआ या थोड़ा भी इफ़ एंड बट हुआ, थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हुआ, तो इस क्वेश्चन को करना थोड़ा सा मुश्किल है। तो यही मैं कह रहा हूँ कि कॉन्सेप्ट ट्रिकी है, देखने में लग रहा है मुश्किल है, लेकिन है आसान अगर पर्माकल्चर का कॉन्सेप्ट अपेक्षाकृत क्लियर है। और इस संदर्भ में बस मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि सवाल यूपीएससी ने क्यों पूछा। इसलिए पूछा क्योंकि पूरे साल भर सस्टेनेबल एग्रीकल्चर पे चर्चा हुई है। सस्टेनेबल एग्रीकल्चर पे पूरे साल भर climate smart agriculture, sustainable agriculture पे एक नहीं अलग अलग कारणों से लगातार ये चर्चा का विषय रहा है। तो यूपीएससी ने इसमें इंटरेस्ट लिया, ये सवाल बनाया। क्लियर है? रेफरेंसेस के पॉइंट ऑफ़ व्यू से अगर मैं कहूँ तो डाउन टू अर्थ में इसको लेके पर्माकल्चर पे एक अच्छा आर्टिकल आया था, एक प्रभावी तरीके से उसमें चर्चा की गई थी। वहाँ से जो है एक आइडिया हमें लगता है कि यूपीएससी को मिला, क्योंकि बहुत प्रभावी तरीके से सारे स्टेटमेंट हमको उस आर्टिकल में मिलते हैं। क्लियर है? <coughs> हमारा टेस्ट है, हमने अपने टेस्ट में भी इस क्वेश्चन को या पर्माकल्चर के कॉन्सेप्ट को इंक्लूड किया था। सवाल सेम नहीं था, लेकिन पर्माकल्चर के कॉन्सेप्ट को हम लोगों ने इंक्लूड किया था क्योंकि हमको लग रहा था कि इस पे सवाल बन सकता है। ठीक है, चलिए मूव करते हैं अगले सवाल की तरफ़। ये जो सवाल है ये मैप बेस्ड क्वेश्चन है। सिंपल सा सवाल है, कोई मुश्किल सवाल नहीं है, अपेक्षाकृत आसान सवाल है और ये मैप बेस्ड क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? सिंधु नदी प्रणाली के संदर्भ में, मतलब यूपीएससी कह रहा है कि सिंधु नदी नदी प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित चार नदियों में से तीन नदियों या तीन नदियाँ इनमें से किसी एक नदी में मिलती हैं, है ना?
सिंधु नदी प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित चार नदियों में से तीन नदियाँ इनमें से किसी एक नदी में मिलती हैं। कुल मिला के कह रहा है कि सिंधु की जो सहायक नदियाँ हैं, वो पहले आपस में मिलती हैं और कोई एक ऐसी नदी है जिसमें वो सारी नदियाँ मिलती हैं, फिर वो नदी जाके सिंधु नदी में मिलता है। ये सवाल पूछ रहा है आपसे, है ना? सिंधु नदी प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित चार नदियों में से तीन नदियाँ इनमें से किसी एक नदी में मिलती हैं जो सीधे सिंधु नदी से मिलती है। हम लोग लगातार इस साल भी जब क्लास में डिस्कशन कर रहे थे तो इंडिया चाइना के विवाद होने के कारण और इंडस रिवर, है ना, जो चीन से होते हुए भारत में बहता है, लेह लद्दाख के क्षेत्र से होता हुआ भारत में आता है, उसकी कुछ सहायक नदियाँ हैं, श्योक, उसको लेके भी लगातार उसके क्षेत्र में भी विवाद था। तो लगातार हम लोगों ने इस बात को फोकस किया था कि सवाल आना चाहिए, है ना, अगर ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ़ व्यू से आएगा तो इन नदियों को लेके, उसके ट्रिब्यूटरीज को लेके ध्यान में रखिए। ये तो आसान सवाल आ गया, है ना। अगर इसके छोटे छोटे ट्रिब्यूटरीज के बारे में पूछता, जैसे श्योक के बारे में पूछता, है ना, जंस्कार के बारे में पूछता, तो थोड़ा सा और ट्रिकी हो जाता। तो यहाँ पर तो सिंपल यही है कि पहले आपको बताना है कि वो कौन सी तीन नदियाँ हैं जो पहले इसमें मिलती हैं और उसके बाद फिर सिंधु में मिलती हैं। तो हमको मालूम है कि ब्यास, रावी, चिनाब, झेलम, सतलज, ये सब की सब नदियाँ सिंधु में मिलती हैं। अब हमको बस ये ध्यान रखना था कि ये सारी नदियाँ किस नदी में मिलती हैं पहले और उसके बाद सिंधु नदी में मिलती हैं। तो इसके लिए सिंपल एक मैप को ध्यान में रखिए, ये मैप आपके सामने है, है ना। इसमें ध्यान से अगर आप देखें तो झेलम चिनाब में मिलता है, रावी नदी चिनाब में मिलता है, सतलज नदी चिनाब में मिलता है, है ना। यानी कि सतलज भी चिनाब में मिलता है, रावी भी चिनाब में मिलता है और झेलम भी चिनाब में मिलता है। तो ये तीन नदियाँ हैं जो चिनाब में मिलती हैं। उसके बाद फिर चिनाब और सतलज का पानी थोड़ा सा चौवालीस किलोमीटर और आगे जाके सिंधु नदी से मिल जाता है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? यहाँ पर आंसर चिनाब होगा, यानी कि मैप बेस्ड क्वेश्चन। लेकिन ऐसा नहीं है कि कहीं से भी यूपीएससी ने पूछ लिया, एक्सपेक्टेड था कि इस क्षेत्र में लगातार न्यूज में रहा है और न्यूज में रहा है तो आपको इस क्षेत्र के भूगोल के बारे में एक समझदारी होनी चाहिए। और चीन से सिंधु नदी होके बहता हुआ मानसरोवर लेक के पास से भारत में आता है। तो इस संदर्भ में मतलब एक्सपेक्टेड था कि भूगोल के संदर्भ में यहां से सवाल बन सकते हैं, बना भी। हमने पीटी 365 का जो हमारा करंट अफेयर्स का मटेरियल है उसमें हम लोगों ने इस इशू को इंक्लूड भी किया था। जुलाई 2021 का जो हमारा करंट अफेयर्स एक्सटेंडेड मटेरियल था उसमें क्रॉस बॉर्डर फ्लड मैनेजमेंट, जो चीन से पानी भारत में आ रहा है उसका मैनेजमेंट कैसे करें, उसके संदर्भ में हमने ये मैप भी बनाया था और मैप के साथ साथ इसकी चर्चा भी की थी। तो कहने का ये मतलब है कि पॉसिबिलिटी है, है ना।
कि मतलब आपको यह समझना है कि ऐसे ही यूपीएससी नहीं पूछ रहा है। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जिसके कारण सवाल बन रहे हैं। हम उसको समझने का प्रयास करें और अपने फंडामेंटल्स को तो स्ट्रॉन्ग करें, लेकिन साथ ही साथ जो करंट के डायनामिक्स हैं, उसको समझते हुए प्रेडिक्ट करने की कोशिश करें कि यहाँ से भी पॉसिबिलिटी बन सकती है। यह है स्मार्ट स्टडी। इस तरह से थोड़ा आपको अप्रोच करने की ज़रूरत है। एक सवाल और आया है ना, भारत के संदर्भ में दिदवाना, कुचामन, सरगोल, खाटू, ये सब किसके नाम है? ये फंडामेंटल क्वेश्चन है। न्यूज़ में नहीं था, लेकिन फिर भी पूछा गया। दिदवाना, कुचामन, ये जितने भी हैं, ये सब सेलाइन लेक्स हैं, है ना? मतलब खारे पानी की झीलें हैं, नमक बनता है यहाँ पर, इनमें से दिदवाना सबसे बड़ा लेक है, लवण झील का उदाहरण है तो इसका आंसर, चौवन का जो आंसर है, वो डी इसका राइट आंसर है, ठीक है? इसमें कुछ खास डिस्कस करने का नहीं है। मैप बेस्ड क्वेश्चंस हैं, फंडामेंटल क्वेश्चंस हैं, जब भी हम क्लास में मैप का चर्चा करते हैं तो मैप में लवण झीलों की भी चर्चा करते हैं तो इसमें से अगर आप एक को भी पिक कर लें, है ना? अगर आपको एक के भी बारे में मालूम हो तो बड़े आराम से आप कह सकते हैं। जैसे दिदवाना बहुत फ़ेमस है तो अगर दिदवाना को भी मालूम अगर है तो ऐसी स्थिति में ये अपेक्षा सिंपल सवाल है, बड़े आराम से इसको बता सकते हैं कि खारे पानी की झील है। दिदवाना एक लवण झील है तो लवण झील है तो बाकी और देखने की हमको ज़रूरत है ही नहीं, ठीक है? चलिए, डी इसका आंसर था। अगला सवाल, अगला क्वेश्चन देखते हैं। पचपन नंबर का सवाल है ये। पचपन नंबर का जो सवाल है वो है निम्नलिखित नदियों पर विचार करिए। यहाँ पर तीन चार नदियों का नाम लिखा हुआ है। अब आप सोच रहे होंगे कि ब्राह्मणी, नागवाली, ये नदी तो कभी सुना ही नहीं मैंने। मन में आ रहा होगा। स्वर्ण रेखा वंशधारा, इन नदियों का नाम तो कभी सुना ही नहीं है। मन में ये ख्याल तो डेफिनेटली आ रहा होगा, ऐसा तो नहीं है कि नहीं आ रहा होगा। लेकिन हाल ही में अभी चक्रवात गुलाब आया था, उड़ीसा के तट को हिट किया था। और उड़ीसा के तट पे जब चक्रवात गुलाब हिट किया था तो क्या होता है कि जब चक्रवात आता है तो समुद्र का जल स्तर बढ़ता है। और जहाँ पर वो चक्रवात हिट किया है, जिस तट पे हिट किया है, वहाँ पर जो नदियाँ हैं, जो समुद्र से मिल रही हैं, उनका पानी पीछे की तरफ़ जाता है। मतलब समुद्र का पानी बहुत अंदर तक इस नदी के रास्ते तक अंदर तक चला जाता है और इस पूरी प्रक्रिया में बाढ़ जैसी स्थिति को उत्पन्न करता है। और ये दो नदियाँ थी, नागवाली और वशधारा। ये दो नदियाँ साइक्लोन गुलाब के समय न्यूज़ में थी क्योंकि उस चक्रवात से इन दो नदियों के क्षेत्र में फ्लड भी आया था, बाढ़ भी आया था। तो यूपीएससी ने पूछ लिया, सवाल बना लिया। कहने का मतलब है कि ऐसा नहीं कि हमको इंडिया में थाउजेंड्स ऑफ़ स्मॉल रिवर्स हैं, ये नागवाली और वंशधारा जैसी थाउजेंड्स ऑफ़ रिवर्स हैं, केवल पश्चिमी घाट में ही थाउजेंड्स ऑफ़ रिवर्स हैं। तो क्या हमको हज़ारों नदियाँ तैयार करना है? नहीं, स्मार्ट स्टडी करना है।
अगर चक्रवात आया और उसमें लगातार न्यूज़ आ रहा है कि चक्रवात से बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न हुई और उसमें चर्चा हुआ कि वंशधारा और नागवली का जो नदियाँ, नदियों का जो क्षेत्र है, उसमें काफ़ी फ्लड आया, बाढ़ आया, क्योंकि चक्रवात गुलाब का पानी बहुत अंदर तक एंटर कर गया इन नदियों के रास्ते से और बाढ़ जैसी स्थिति थोड़ी सी भयावह हो गई थी। तो यूपीएससी ने यहाँ पर नागवाली वंशधारा को लेकर सवाल पूछ लिया। तीन चार स्टेटमेंट दे दी और कहा कि एलिमिनेट करिए। क्लियर है? तो यहाँ पर यही है कि इनमें से पूछा है कि निम्नलिखित नदियों पर विचार करिए, उपमुख में से कौन सी नदियाँ पूर्वी घाट से निकलती हैं। एनसीईआरटी की किताब पढ़िए, कोई भी स्टैंडर्ड बुक पढ़िए तो ब्राह्मणी नदी के बारे में चर्चा होगा, है ना? मैप में देखिए आप तो मैप में ब्राह्मणी ब्राह्मणी रिवर का चर्चा है, हम लोगों ने क्लास में भी डिस्कस किया है। ब्राह्मणी रिवर, दक्षिणी कोयल, रांची के पठार वहाँ से निकलती हैं। तो रांची का पठार तो पूर्वी घाट नहीं है, वो तो बहुत अंदर है, रांची का पठार है वो वो एक अलग भौगोलिक फीचर है तो ब्राह्मणी नहीं होगा। वंशधारा सॉरी स्वर्ण रेखा ये छोटा नागपुर के पठार से निकलता है। तो छोटा नागपुर के पठार से एक नदी निकल रहा है और एक उसी के पास रांची का पठार है, वहाँ से निकल रहा है। दोनों पूर्वी घाट तो नहीं है। और नागवाली और वंशधारा, ये दोनों नदियाँ साइक्लोन गुलाब के समय न्यूज़ में थी कि इनके क्षेत्र में साइक्लोन के द्वारा ये नदियाँ जो समुद्र में मिलती हैं इसके माध्यम से ये इस क्षेत्र में, इनके नदियों के क्षेत्र में, इनके बेसिन क्षेत्र में बाढ़ आया। तो ये पूर्वी घाट में नदियाँ गिर रही हैं और ये सॉरी आपको पूर्वी तट पे ये नदियाँ जो है समुद्र में बंगाल की खाड़ी से गिर रही हैं और पूर्वी घाट से निकलती हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? टू और फोर। बस हमको इसमें से देखना है कि कौन सा इसका राइट आंसर है। तो पचपन का जो राइट आंसर होगा वो बी आंसर होगा। सवाल, ये सवाल इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सवाल पूछा क्यों गया है वो इंपॉर्टेंट है। समझ रहे हैं? इस बात को समझना, इस मानसिकता, इस साइकोलॉजी को समझना कि ऐसे सवाल बने क्यों हैं। अगर हम इस बात को नहीं समझेंगे तो हम पूरे देश भर की सब छोटी छोटी नदियों को तैयार करने की कोशिश करेंगे। हमको लगेगा कि बड़ा टफ क्वेश्चन है, बहुत मुश्किल सवाल है, इतना मुश्किल सवाल पूछ लिया। मुश्किल सवाल नहीं था। हिंदू के दो आर्टिकल बस पढ़ने थे, गुलाब जब आया या आने वाला था तब और जब आ गया तब। आने के बाद जो उसने भयावहता की, जो आपदा को जन्म दिया, उस आपदा के समय इन नदियों का नाम था। और इन नदियों का नाम जिन्होंने एक बार भी पढ़ लिया होगा, सुन लिया होगा, उनके लिए आसान क्वेश्चन होगा। और अगर नहीं उस चीज़ को हम लोगों ने पिक किया होगा, उसको रीड नहीं किया होगा तो ये मुश्किल सवाल हो जाएगा। समझ रहे हैं? इंफॉर्मेशन ही है, लेकिन ये इंफॉर्मेशन क्या है? करंट से जोड़ के। करंट के जो सिचुएशंस इमर्ज हुए, उस संदर्भ में ये जो भौगोलिक फीचर्स, ये नदियाँ जो न्यूज़ में थी, यूपीएससी ने स्मार्टली उससे क्वेश्चंस बना लिए, ठीक है? तो कहने का ये मतलब है कि आप उस साइकोलॉजी को पिक करिए कि जब भी ऐसे इश्यूज़ इमर्ज हो, ऐसी कुछ चुनौतियाँ हों, जैसे केरला में बाढ़ आया, केरला में फ्लड आया, है ना, अभी हाल ही में फ्लड आया, तो कुछ नदियों के बेसिन के क्षेत्र में फ्लड आया ना, क्या आप उन नदियों के नाम को पिक कर रहे हैं? फ्यूचर के लिए संभावनाएँ क्रिएट हो रहा है, पॉसिबिलिटीज क्रिएट हो रहा है, तो ध्यान रखना है इसके ऊपर।
हमने अपने टेस्ट सीरीज में इस क्वेश्चन को भी इंक्लूड किया था, है ना, इसके ऊपर, क्योंकि हम जो रिसर्च कर रहे थे तो हम लगातार चक्रवात पे नजर रखे हुए थे, तो हम लोगों ने इसके संदर्भ में भी क्वेश्चन फ्रेम किया था। क्लियर है? और एक बार नहीं, दो बार, एक बार ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज में और एक बार हमारा जो थर्टी फाइव टेस्ट होते हैं प्रीलिम्स के, उसमें हम लोगों ने इसको इंक्लूड किया था। ठीक है, चलिए मूव करते हैं। कहने का ये मतलब है कि क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए। क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे तो कई बार अगर कभी कोई चीज पिक नहीं कर पाए, नहीं पढ़ पाए या नजर से निकल गया सपोज, तो कई बार जब आप एक अच्छे टेस्ट सीरीज की प्रैक्टिस करते हैं तो वैसी स्थिति में ज्यादा संभावना होता है कि ट्रिक करता है, अरे ये पढ़े तो थे लेकिन ध्यान नहीं गया था कि चक्रवात के संदर्भ में नदियों के ऊपर भी स्थिति गंभीर हो गई थी, ये तो हम सोचे ही नहीं थे। तो कई बार आपको सोचने के लिए विवश करता है क्वेश्चन, तो पढ़ना भी है और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करना है। छप्पन नंबर का सवाल है, इसको भी देख लेते हैं। छप्पन नंबर का सवाल क्या कह रहा है, ये समुद्र के संदर्भ में है, है ना, सामुद्रिक भूगोल के संदर्भ में है। जिन बच्चों ने क्लास किया होगा उनको मालूम होगा कि मैंने इसकी चर्चा विस्तार से की हुई है, है ना। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, दो तीन स्टेटमेंट है, आसान है, मुश्किल नहीं है। सोच के देखिए, लगातार India China India China news में है, लगातार चीन दक्षिणी चीन सागर को लेकर न्यूज में है। वो कहता है कि मैं अंतर्राष्ट्रीय नियमों को नहीं मानता हूं। कौन सा अंतर्राष्ट्रीय नियम है? तो वो नियम है international convention on law of the sea, UNCLOS। उसके तहत दो तीन संस्थाएं काम करती हैं, एक ट्राइब्यूनल काम करता है, एक कमीशन काम करता है कॉन्टिनेंटल शेल्फ को रोकने, मतलब उसको डिलिमिट करने के लिए, और एक इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी है कि जो संसाधन है उन संसाधनों का दोहन कैसे करें, उन्हीं को लेकर सवाल पूछ लिया है, उन्हीं को लेकर सवाल बना दिया गया है। और इस संदर्भ में थोड़ा सा भारत के संदर्भ में जोड़ दिया गया है, क्योंकि भारत भी हाल ही में आ, आ, समुद्र मिशन की शुरुआत किया है, है ना, और हमारे कुछ टारगेट्स हैं कि हम हिंद महासागर में कुछ संसाधनों को निकालना चाहते हैं। तो उन सबको मिला उला के एक बढ़िया कॉकटेल बना दिया गया है। ठीक है, सवाल मुश्किल नहीं है, लेकिन लगातार जो है आपको ज्योग्राफी को भी करंट से जोड़ने की जरूरत है, है ना। इसकी चर्चा जिनको मालूम होगा उनको मालूम होगा कि हम लोगों ने किया है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला स्टेटमेंट है, वैश्विक सागर आयोग, ग्लोबल ओशियन कमीशन, अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र में समुद्र संस्तरीय सीबेड खोज और खनन के लिए लाइसेंस प्रदान करती है। ये मेक इट और ब्रेक इट वाला सिचुएशन है। अगर आपने सुना होगा इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी, अगर United Nation convention on law of the sea हमने पढ़ा होगा और उसमें जो है हमने करंट अफेयर्स में भी इसको इंक्लूड किया था, पीटी 365 में भी इसको इंक्लूड किया था। United Nation convention on law of the sea के तहत एक संस्था आती है, उसका नाम है इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी, और ये इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी ही डिटरमाइन करती है कि संसाधनों का दोहन होगा तो कैसे होगा, और अगर पॉल्यूशन हुआ तो जिम्मेदारी आपकी क्या होगी।
इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी ये निर्धारित करता है। ये कहाँ से आ गया संस्था? कुछ भी यूपीएससी ने लिख दिया तो मान लेंगे, अपने नॉलेज को बैक करेंगे, अपने ज्ञान को नहीं। हमने तो पढ़ा है इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी वो संस्था है जो खनन का या समुद्री संस्था सीबेड में जो भी खोज है, खनन है, उसका लाइसेंस तो वही देती है। जब अपने नॉलेज को बैक करें या इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी को पढ़े हो तो कैसे स्वीकार कर लेंगे इसको? स्टेटमेंट ही गलत है। तो ये पहला वाला स्टेटमेंट इसलिए गलत है क्योंकि वो सागर आयोग नहीं है, इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी है, जो कि United Nation Convention on Law of the Sea के तहत एक संस्था है। ये ये कार्य करती है। यूपीएससी ने थोड़ा सा टेस्टिंग किया कि चलो जरा बच्चे को टेस्ट किया जाए, है ना, अपने नॉलेज को बैक करता है कि नहीं, उस पर विश्वास करता है कि नहीं। तो ये वाला एक स्टेटमेंट बना और गलत स्टेटमेंट था ये। तो पहला स्टेटमेंट एलिमिनेट कर देते हैं, स्वीकार नहीं करते हैं। दूसरा स्टेटमेंट थोड़ा पढ़ लेते हैं। भारत ने अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र में समुद्र संस्तरीय खनिज की खोज के लिए लाइसेंस प्राप्त किया किया है। 1987 में ही किए थे हम सबसे पहले तो। हिंद महासागर में इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी जब बना भी नहीं था या बनने की चर्चा 1982 में हो रही थी, तो भारत हिंद महासागर में खनन का कोशिश कर रहा था, है ना। मिड अटलांटिक ओशन में हम खनन करना चाहते थे और 1982 में संस्था बनी थी और फोर्स में 1993 में आई थी। ये संस्था ने हमको परमिशन दिया था। 2017 में हमको पांच साल के लिए जो है वो और उसका टाइम इंक्रीज कर दिया गया है कि हम अन्वेषण कर सकते हैं, एक्सप्लोरेशंस कर सकते हैं। तो 2020 में वो न्यूज में आया कि भैया पांच साल वाला टाइम भी खत्म होने वाला है, तो जरा जल्दी जल्दी खुदाई कर लीजिए। तो यूपीएससी को मजा आया इसमें, तो उस संदर्भ में यूपीएससी ने सवाल बनाया। पूरा भारत नीली अर्थव्यवस्था की बात कर रहा है, blue economy, blue economy, blue economy, नीली अर्थव्यवस्था, समुद्र के संसाधनों का दोहन प्रभावी तरीके से कहें करें, और लगातार हम इसको लेके प्रयास भी कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं। तो वो पूछा यहां पर वही है, दो, है ना, मतलब यही है कि भारत के संदर्भ में पूछा। और ब्लू इकोनॉमी लगातार ये टर्म जो है पिछले तीन चार सालों से काफी ज्यादा न्यूज में है। कभी चर्चा करेंगे कि क्यों है, लेकिन न्यूज में है। तो यूपीएससी को इंटरेस्ट आया, इंटरेस्ट आया तो भारत वाला भी एक स्टेटमेंट डाल दिया। तीसरा है स्टेटमेंट, दुर्लभ मृदा खनिज, रेयर अर्थ मेटल्स, पूरी दुनिया भर में इसका डिमांड हो रहा है। चाइना का एक प्रकार से मोनोपोली है, दुनिया का लगभग 90 प्रतिशत रेयर अर्थ मिनरल्स जो है वही दुनिया को सप्लाई करता है, और भारत छह प्रतिशत, सेकंड लार्जेस्ट भारत सप्लायर है। जितने भी आप मोबाइल में चिप्स देख रहे हैं या गाड़ियों में जो इंटीग्रेटेड चिप्स का अब इस्तेमाल हो रहा है, इन सब के इस्तेमाल के लिए रेयर अर्थ मेटल्स, स्पेस में जो आप टेलीकम्युनिकेशन के नेटवर्क के लिए जो भी आप इंफ्रास्ट्रक्चर या इक्विपमेंट बना रहे हैं उसमें रेयर अर्थ मेटल्स का या रेयर अर्थ मिनरल्स का इस्तेमाल होता है। इसका मतलब बड़ा ही क्रिटिकल है ये, और चीन का उस पर मोनोपोली है।
और समुद्र के गर्भ में वैसे संसाधन छुपे हुए हैं। उसके अलावा पॉलीमेटेलिक नॉड्यूल्स है, मैग्नीज है, कोबाल्ट है, लोहा है, बहुत सारे ऐसे संसाधन पृथ्वी के गर्भ में छुपे हुए हैं। तो तीसरा स्टेटमेंट देखते हैं। दुर्लभ मृदा खनिज, रेयर अर्थ मिनरल, अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र में समुद्र स्थल पर उपलब्ध है। अंतर्राष्ट्रीय जल का मतलब है कि वो जहाँ पर कोई भी देश क्लेम नहीं कर सकता है है ना? 200 नॉटिकल माइल्स किसी भी देश की सीमा से 200 नॉटिकल माइल्स के बियॉन्ड के पानी को हम अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र, इंटरनेशनल वाटर्स कहते हैं। तो खूब है वहाँ पर, संसाधनों की कमी नहीं है, लेकिन चुनौती क्या है? 3000 से 6000 मीटर की गहराई पे मिलता है और इतनी गहराई से दोहन करने के लिए बहुत ही कम देशों के पास टेक्नोलॉजी है कि उतने नीचे से हम उस मिनरल को ला पाए। क्लियर है? तो ये पॉइंट भी ठीक है, यानी कि तीसरा पॉइंट भी ठीक है, दूसरा पॉइंट भी ठीक है, लेकिन पहला जो पॉइंट है वो थोड़ा सा हमको गड़बड़ नजर आ रहा है। तो ऐसी स्थिति में हम इसको स्वीकार नहीं करेंगे। तो पहला स्टेटमेंट हम एलिमिनेट कर देते हैं, बचता क्या है? दो और तीन। जहाँ जहाँ पर भी पहला देखें उस स्टेटमेंट को एलिमिनेट कर दें। तो बच क्या गया? बी और डी, लेकिन डी में भी वन है। तो ये बड़ा आसान था। अगर ए को लेके भी कॉन्फिडेंट है, इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी को लेके कॉन्फिडेंट है कि नहीं नहीं ये तो गलत है, तो केवल इसी स्टेटमेंट के बेसिस पे आप बाकी के आंसर तक भी पहुँच सकते हैं। जहाँ जहाँ वन हो एलिमिनेट कर दीजिए और केवल बच जाता है बी। ठीक है, तो आसान क्वेश्चन था, लेकिन कॉन्फिडेंस का क्वेश्चन था, नॉलेज को बैक करने वाला क्वेश्चन था कि अगर विश्वास है, कॉन्फिडेंट है, तो बाकी स्टेटमेंट को पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। ठीक है, चलिए मूव करते हैं अगले सवाल की तरफ। ये वाला हम लोगों ने काफी बार सवाल बनाया है, इसका मैंने यहाँ पर आपके सामने रख दिया। मंथली और बहुत सारी जगहों पे हम लोगों ने क्वेश्चंस बनाए हैं। मंथली करंट अफेयर्स में ही कई बार इसको डिस्कस कर दिया है। जुलाई के इशू में हम लोगों ने कवर किया, दिसंबर के इशू में हमने कवर किया, फरवरी के इशू में हम लोगों ने इस टॉपिक को कवर किया है ना, टेस्ट सीरीज में हम लोगों ने इसको इंक्लूड किया। तो कहने का मतलब है कि आ, कई बार हम लोगों ने आपका ध्यान इस टॉपिक की तरफ आकर्षित किया है। ठीक है, और यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो जो है ये फर्स्ट पोस्ट एक साइट है, <coughs> उसमें एक अच्छा आर्टिकल इसके संदर्भ में आया हुआ था, तो हम लोगों ने भी ये आइडिया वहाँ से पिक किया था और फिर इसको लेके क्वेश्चंस बनाए थे। एक अच्छा एनालिसिस इसमें था। तो ये एक पक्ष है कि ये रेफरेंसेस हैं जिसके माध्यम से यूपीएससी सवाल बना रहा है। जहाँ जहाँ पर भी अतिरिक्त स्रोतों की जरूरत पड़ रही है या जहाँ पर आए हैं उसको मैं वहाँ पर इंक्लूड कर रहा हूँ ताकि आप समझ पाए कि ये सारी चीजें हैं जहाँ से सवाल बनाए जा रहे हैं। एक और देख लेते हैं सवाल। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सी फसल न्यूनतम जल दक्ष है, लीस्ट वाटर एफिशिएंट है? ऐसा मतलब कहने का मतलब है, सपोज मान लीजिए कि कुछ लोग होते हैं, है ना, जिनको कहते हैं ना गागर में सागर वाली स्थिति, कि आप उनको कुछ लिमिटेड चीज़ भी देते हैं तो वो उससे भी बेहतरीन चीज़ें दे देते हैं। और कुछ को आप बहुत कुछ भी देते हैं उसके बाद भी वो उससे बेहतर चीज़ नहीं निकल पाता है। क्लियर है? तो एफिशिएंसी का मतलब है कि हम इसको अगर मैं कहूँ एग्रीकल्चर के संदर्भ में मोर क्रॉप पर ड्रॉप मतलब कह सकते हैं कि कम बूंद में, कम पानी में ज़्यादा पैदावार। तो यहाँ कौन सी फ़सल है जो सबसे ज़्यादा पानी लेती है या लीस्ट एफिशिएंट है? तो इन तीन चार प्रकार के, यानी कि कृषि का सवाल है, एग्रीकल्चर का बेसिक सा सवाल है, कंडीशंस फॉर ग्रोथ। इन एग्रीकल्चर के जो ये गुड्स हैं या यहाँ पर ये जो फ़सलें हैं, इन फ़सलों के लिए पानी का रिक्वायरमेंट क्या चाहिए, तापमान कितना चाहिए, आर्द्रता कितनी चाहिए, है ना, गर्मी ज़्यादा चाहिए या ठंडी ज़्यादा चाहिए, क्या चाहिए, कैसी मिट्टी चाहिए, क्या कंडीशंस होंगे ग्रोथ के। तो उस जो बेसिक इसमें चीज़ है कि कंडीशंस फॉर ग्रोथ, तो कंडीशंस फॉर ग्रोथ के पॉइंट ऑफ़ व्यू से सवाल बनाया गया, मतलब बड़ा बेसिक सा सवाल है, है ना। जिन जिन्होंने भी गन्ना, सूरजमुखी, बाजरा के संदर्भ में थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग किया होगा, हमको पता है कि गन्ना जो है ये वाटर गजलर है, बहुत ज्यादा पानी पीता है। अब यूपीएससी ने क्यों बनाया ये सवाल लीस्ट वाटर एफिशिएंट, उसका पर्पज ये है कि लास्ट ईयर जो है अभी मराठवाड़ा में सूखा पड़ा है ना, पूरे देश भर में खूब बारिश हो रही थी लेकिन मराठवाड़ा में सूखा पड़ा। तो सूखा पड़ा का मतलब है कि मराठवाड़ा जो क्षेत्र है, है ना, महाराष्ट्र का, वो शुगर केन के कल्टीवेशन के लिए महत्वपूर्ण है और शुगर केन के लिए कल्टीवेशन के लिए महत्वपूर्ण है। और, और जब इस क्षेत्र में सूखा पड़ा तो यहाँ की फसलें नष्ट हो गई, फसलें खराब हुई। देश में सबसे ज्यादा फार्मर सुसाइड अगर कहीं पर होता है तो ये मराठवाड़ा का क्षेत्र है। विदर्भ और महाराष्ट्र, मराठवाड़ा दो महाराष्ट्र के क्षेत्र हैं जहाँ से सबसे ज्यादा फार्मर सुसाइड्स लगातार हो रहे हैं। इन दोनों क्षेत्र सूखाग्रस्त क्षेत्र में आते हैं। सूखाग्रस्त क्षेत्र में जहाँ पर हर साल कह सकते हैं कि जितनी बारिश होनी चाहिए उससे कम होने की प्रबलता ज्यादा रहती है। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में, ऐसे सिचुएशन में हम लोगों ने गन्ने के कल्टीवेशन को प्रमोट किया है, है ना, या मराठवाड़ा में गन्ने के कल्टीवेशन को प्रमोट किया गया है। लेकिन इसके बाद भी, है ना, जो एग्रोक्लाइमेटिक कंडीशंस हैं मराठवाड़ा या विदर्भा के, दे आर नॉट सस्टेनेबल, वो सस्टेनेबल नहीं है इसके कल्टीवेशन के लिए। और इस संदर्भ में टॉपिक न्यूज में रहा और यूपीएससी ने इसके लिए सवाल बनाए, यानी क्वेश्चंस क्रिएट किए गए इसको लेके, क्योंकि लगातार एक क्षेत्र से फार्मर सुसाइड कर रहे हैं और उसके बाद भी आप एक ऐसे एग्रीकल्चर को प्रैक्टिस कर रहे हैं जो कि सस्टेनेबल नहीं है, सततता के सिद्धांत पे या सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कॉन्सेप्ट पे वो खड़ा नहीं उतरता है। तो यूपीएससी ने वहाँ से एक ट्रिकी सा सवाल आपके लिए बना लिया। बाकी जितने भी यहाँ पर हैं, सूरजमुखी, बाजरा, अरहर, ये तीनों के तीनों जो प्लांट्स हैं, ये तीनों के तीनों जो फसलें हैं, ये रेनफेड एरियाज में होते हैं।
तो ये रेनफेड एरियाज में होते हैं। अगर हम सूरजमुखी, बाजरा, अरहर ये जो भी देखें तो इनको वाटर का रिक्वायरमेंट क्या है? 75 सेंटीमीटर से कम रेनफॉल की जरूरत पड़ती है। इसका मतलब है ये एरिड रीजन और ड्राईलैंड रीजन में होते हैं, मतलब देश के उन हिस्सों में होते हैं जहां पर अपेक्षाकृत कम वर्षा की जरूरत पड़ती है, कम रेनफॉल की जरूरत पड़ती है। गन्ने को आप देखें तो गन्ने का जो कल्टीवेशन है वो through out length and breadth, अगर हम अपने प्लेन एरियाज की बात करें गैंगेटिक प्लेन की, तो through out length and breadth होता है। क्लियर है? पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, ये सारे इंपॉर्टेंट रीजन्स हैं, महाराष्ट्र, जहां पर आज गन्ने का कल्टीवेशन होता है, but it requires a lot of irrigation, बहुत ज्यादा इरिगेशन की जरूरत पड़ती है। अप्रोक्सीमेटली माना जाता है, ये जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं वो ये हैं कि गन्ने के कल्टीवेशन के लिए लगभग 180 से 200 सेंटीमीटर का सालाना रेनफॉल चाहिए, मतलब एक अच्छा खासा रेनफॉल इनको चाहिए, लेकिन यानी कि पानी बहुत चाहिए ओवरऑल। तो इनका ओवरऑल अगर हम देखते हैं कि ये 180 टू 180 टू 220 सेंटीमीटर या सेंटीमीटर के आसपास का रेनफॉल चाहिए, तो ओवरऑल सुक्रोज का कंटेंट कितना होता है इनका? 10 परसेंट, 10 परसेंट ओवरऑल इनके वेट का, या 11 परसेंट मैक्स टू मैक्स। तो ओवरऑल इनका जो वाटर यूज है वो लीस्ट एफिशिएंट है। तो यहां पर बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, यानी कि आप केवल एक को ही अगर आराम से अगर आप अंडरस्टैंडिंग रखते हो कि ये फसल कहां उगाए जाते हैं, तो वैसे सिचुएशन में बड़े आराम से आप इस क्वेश्चन को एलिमिनेट करके आंसर तक पहुंच सकते हैं। गन्ना या ए इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। ट्रिकी इन सेंस में है कि अगर ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होगा तो ऐसे सिचुएशन में आप इस क्वेश्चन को बड़े आराम से कर सकते हैं, अदरवाइज थोड़ा सा चैलेंजिंग हो जाता है। आसान है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस हैं। अभी देखते हैं, थोड़ा सा उसको एक इमेज के माध्यम से भी देखेंगे तो आ, आसान रहेगा। पहले दोनों स्टेटमेंट को पढ़ता हूं ताकि हमको समझ में आए कि किस एरिया से क्वेश्चन पूछा गया है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। दो स्टेटमेंट यहां पर हैं। एक स्टेटमेंट है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में व्यापारिक पवनों के प्रभाव के कारण पूर्वी खंडों की तुलना में महासागरों के पश्चिमी खंड पे या पश्चिमी खंड अपेक्षा के ज्यादा उष्ण है, है ना। अभी देखते हैं, बस आप स्टेटमेंट को समझ मतलब कोशिश करिए इसको डिकोड करने का। दूसरा स्टेटमेंट है शीतोष्ण क्षेत्र में, शीतोष्ण का मतलब है लगभग 45 टू 50 55 डिग्री का जो लेटीट्यूडनल एरिया है, अक्षांशीय रेखा है, उसके बीच का जो क्षेत्र है उसको हम शीतोष्ण का क्षेत्र कहते हैं। तो सवाल यहां पर है कि लगभग 45 से 60 मान लीजिए कि इस अक्षांश के बीच में पश्चिमी पवनें पश्चिमी खंडों की तुलना में महासागरों के पूर्वी खंडे को पूर्वी खंडों को अधिक उष्ण बनाती हैं, अधिक उसके टेम्परेचर को इंक्रीज करती हैं। इसको समझने के लिए आप एक ये इमेज देखिए, इस इमेज को देख के बड़े आराम से आप इस क्वेश्चन को एड्रेस कर सकते हैं, मतलब अपेक्षाकृत आसान सवाल है।
दो स्टेटमेंट है, इन दोनों स्टेटमेंट को देखते हैं। एक स्टेटमेंट ध्यान से देखिएगा, एक स्टेटमेंट है व्यापारिक पवन के संदर्भ में, है ना? व्यापारिक पवन को ट्रेड विंड्स कहते हैं, तो ट्रेड विंड के संदर्भ में एक क्वेश्चन है। दूसरा है पश्चिमी पवन या पश्चिमा पवनों के संदर्भ में, यानी कि व्यापारिक पवन और पश्चिमी पवन, इन दोनों के संदर्भ में यूपीएससी ने सवाल बनाया है। अब ये व्यापारिक पवन किस क्षेत्र में बह रही है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में, ट्रॉपिकल रीजन्स में। और ये जो पश्चिमी पवन है ये कहां, ये किस एरिया को अफेक्ट कर रही है? तो शीतोष्ण के क्षेत्र में, टेम्परेट रीजन्स के संदर्भ में क्वेश्चन बन गया। ठीक है, तो ये दो हो गए, शीतोष्ण का क्षेत्र और उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, मतलब ट्रॉपिकल रीजन्स और टेम्परेट रीजन्स। और किसके संदर्भ में है? व्यापारिक पवनों के संदर्भ में, मतलब ट्रेड विंड्स के संदर्भ में क्वेश्चन बना है, और एक वेस्टर्लीज या पछुआ पवनों के संदर्भ में क्वेश्चन बना है। तो ध्यान से अगर आप इस इमेज को देखें, अगर इस इमेज पे फोकस करें तो ये जो रीजन आप देख रहे हैं, ये जो एरिया आप देख रहे हैं, ये रीजन को हम हाई प्रेशर का बेल्ट कहते हैं। जो भी थोड़ा कॉन्सेप्ट अगर आपको ये क्लियर हो तो ये हाई प्रेशर का रीजन है, मतलब ये जो रीजन है वो हाई प्रेशर का रीजन है, है ना। यहां से सदर्न पार्ट की तरफ, इक्वेटर की तरफ जो हवाएं चल रही हैं, हम उनको व्यापारिक पवनें कहते हैं, ट्रेड विंड्स कहते हैं। ध्यान से आप इनका डायरेक्शन देखिए, ट्रेड विंड्स का क्या है, ये ऐसा लग रहा है जैसे कि ईस्ट कोस्ट से चलते हुए वेस्ट कोस्ट की तरफ इकट्ठे हो रहे हैं। ये जो रीजन है ये 23 एंड हाफ डिग्री का रीजन है। ये जो क्षेत्र है ये 23 एंड हाफ डिग्री या कर्क रेखा कह सकते हैं। ये अपेक्षाकृत गर्म है, हवाएं यहां से ऊपर से नीचे की तरफ बैठती हैं और कोई भी हवा, कोई भी एयर का पार्सल ऑफ एयर अगर ऊपर से नीचे की तरफ बैठता है तो क्या होता है, वो गर्म होता है। कोई भी जो एयर का पार्सल है नीचे से ऊपर की तरफ जाता है तो ठंडा होता है। नॉर्मल लैप्स रेट का कॉन्सेप्ट ही कहते हैं। तो यहां पर हवा क्या हो रही है, ऊपर से नीचे की तरफ बैठ रही है। अब हवा ऊपर से नीचे की तरफ बैठ रही है तो यहां एक कॉन्सेप्ट काम करता है जिसको कहते हैं कोरियोलिस फोर्स, कोरियोलिस बल। तो कोरियोलिस बल क्या है, पृथ्वी जब अपने एक्सिस पर रोटेट करती है तो उस रोटेशनल फोर्स के कारण एक फोर्स जनरेट होता है जिसको हम कहते हैं कोरियोलिस फोर्स। ये करता क्या है, किसी भी ऑब्जेक्ट को उसके डायरेक्शन में वो शिफ्ट करता है, उसके डायरेक्शन में वो चेंजेस लेके आता है। कोई भी कोई भी ऑब्जेक्ट अगर वो स्ट्रेट मूव करना चाहती है तो कभी भी अर्थ पे वो स्ट्रेट मूव नहीं कर सकती है, उसका डिफ्लेक्शन होना तय है, वो थोड़ा बहुत लेफ्ट एंड राइट की तरफ मुड़ेगी। नदर्न हेमिस्फीयर में ये लेफ्ट राइट की तरफ मुड़ती है और सदर्न हेमिस्फीयर में वो लेफ्ट की तरफ मुड़ती है। क्यों, उसका डिस्कशन कभी करेंगे। अब यहां पर हवा ऊपर से नीचे की तरफ बैठी और ये ट्रेड विंड्स चले और कोरियोलिस फोर्स ने इसका डिफ्लेक्शन किया। डिफ्लेक्शन किया तो ये ऊपर से नीचे जो हवा बैठी थी ये गर्म हवा है, हाई प्रेशर के कारण यहां पर टेम्परेचर अपेक्षाकृत ज्यादा है और इस हाई टेम्परेचर से ये एयर बहते हुए व्यापारिक पौने ईस्ट से वेस्ट डायरेक्शन की तरफ़ हैं। इसका मतलब है ये कंप्लीट हीट को यहाँ पर इकट्ठा कर रही हैं। और अगर हीट को यहाँ पर इकट्ठा कर रही हैं, इसका मतलब ये है कि comparison to this east coast east coast की तुलना में ये वेस्ट कोस्ट गर्म हो जाएगा। यही स्टेटमेंट है, ध्यान से पढ़िए। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में व्यापारिक पवनों के प्रभाव के कारण पूर्वी खंडों की तुलना में, इस पूरब वाले हिस्से की तुलना में महासागरों के पश्चिमी खंड अपेक्षाकृत ज़्यादा उष्ण होते हैं। महासागरों के पश्चिमी हिस्से, ये वाला साइड अपेक्षाकृत ज़्यादा उष्ण होता है, ज़्यादा वार्म होता है। तो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट था जिसके बेसिस पे यूपी ने यूपीएससी ने स्टेटमेंट फ्रेम किया। तो पहला स्टेटमेंट तो ठीक हो गया, इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं। तो पहला स्टेटमेंट ठीक है। अब जरा दूसरे स्टेटमेंट को भी चेक कर लेते हैं कि दूसरा स्टेटमेंट क्या है। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि शीतोष्ण के क्षेत्र में मतलब अब हमको टेम्परेट रीजन्स की तरफ़ जाना पड़ेगा, ऊपर वाले हिस्से की तरफ़ जाना पड़ेगा। और ऊपर वाले हिस्से में जो विंड का फ्लो है, वो मान लीजिए कि पोल की तरफ़ है, पोलर एरिया की तरफ़ मूव कर रहा है और हमको मालूम है कि कोरियोलिस फोर्स कार्य करता है तो हमेशा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में डिफ्लेक्शन राइट की तरफ़ होगा, है ना? कोरियोलिस फोर्स राइट की तरफ़ डिफ्लेक्ट करेगा, कभी चर्चा करेंगे क्यों करेगा। अब डिफ्लेक्शन हो गया राइट की तरफ़ तो इसका मतलब ये हो गया कि ये वाला रीजन तो हीट है या वार्म रीजन है, ऊपर से हवाएँ नीचे की तरफ़ बैठी हैं तो वहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा है, और टेम्परेचर ज़्यादा है तो ये जो हवा नीचे बैठी है, एक इसका पार्सल नॉर्थ की तरफ़ शिफ्ट हुआ और एक साउथ की तरफ़। अब ये इसका डायरेक्शन क्या है? वेस्ट टू ईस्ट। इसका मतलब है कि इस पूरे रीजन के हीट को यहाँ पर इकट्ठा किया जा रहा है। इसका मतलब है कि ओशियन का जो ईस्टर्न पार्ट है वो रिलेटिवली ज़्यादा वार्म होगा वेस्टर्न पार्ट की तुलना में। अब जरा देखें क्या स्टेटमेंट यही लिखा हुआ है। शीतोष्ण क्षेत्र में पश्चिमी पौने पश्चिमी खंडों की तुलना में महासागर के महासागरों के पूर्वी खंडों को अधिक उष्ण या उसके तापमान को अधिक बढ़ाती है। यही बात हम कह रहे थे कि ईस्ट वाले हिस्से को अपेक्षाकृत ज़्यादा गर्म करती है। इसका मतलब है कि ये स्टेटमेंट भी ठीक है। तो यहाँ पर पहला स्टेटमेंट और दूसरा स्टेटमेंट, ये दोनों ही स्टेटमेंट ठीक है। <clears throat> दोनों ही स्टेटमेंट ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या होना चाहिए? सी होना चाहिए। वन और टू दोनों ही इसके राइट आंसर्स होंगे। तो इसका जो राइट आंसर होगा 58 का, वो सी है। एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा है। तो इस बार कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस की के जो नंबर है, उसकी संख्या जो है, वो भी काफ़ी ज़्यादा है। तो इस संदर्भ में 58 का राइट आंसर सी है। ठीक है, चलिए मूव करते हैं। दो तीन क्वेश्चंस और हैं ज्योग्राफी के, देख लेते हैं उसको भी। एक ये भी क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन जो है या ये जो दो क्वेश्चंस हैं, अभी मैंने जब सिलेबस आपको दिखाया था तो सिलेबस के संदर्भ में आपके सामने बात रखी थी कि हमको वेजिटेशन का भी अध्ययन करना है।
और ज्योग्राफी में जब आप क्लाइमेटिक रीजन्स पढ़ेंगे तो there are 11 climatic regions in the world 11 climatic regions हैं। अगर मैं उसको जल्दी से आपके सामने रखूँ तो एक विषुवत रेखा के दोनों तरफ़ ज़ीरो से 10 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ में एक क्लाइमेटिक रीजन है जिसको हम इक्वेटोरियल क्लाइमेट या या भूमध्य रेखीय जलवायु कहते हैं। 10 से 30 डिग्री के लैटिट्यूड को अगर हम देखते हैं तो कॉन्टिनेंट के ईस्टर्न पार्ट में हमको मॉनसूनल टाइप ऑफ़ क्लाइमेट मिलता है। सेंटर में, महाद्वीपों के सेंटर में 10 टू 30 डिग्री के बीच में हमको सवाना टाइप ऑफ़ क्लाइमेट मिलता है। और कॉन्टिनेंट के ईस्टर्न सॉरी वेस्टर्न पार्ट में हमको uh, कह सकते हैं कि डिजर्ट टाइप ऑफ़ क्लाइमेट मिलता है। थोड़ा सा और ऊपर बढ़ते हैं तो 30 से 45 डिग्री के बीच में लॉरेशियन स्टेपी और मेडिटेरियन टाइप ऑफ़ क्लाइमेट मिलता है। थोड़ा और ऊपर जाते हैं 65 या 45 टू 65 के बीच में तो ईस्ट पार्ट में हमको सॉरी चाइना की जगह लॉरेशियन मिलता है, ऊपर हमको साइबेरियन मिलता है 45 टू 65 के बीच में कॉन्टिनेंट के बीच में, और कॉन्टिनेंट के मार्जिन में वेस्ट में हमको 45 टू 65 में ब्रिटिश टाइप ऑफ़ क्लाइमेट मिलता है। और 65 टू 90 डिग्री के लेटीट्यूड में हमको थ्रू आउट द परमाफ्रॉस्ट का रीजन रहता है तो हमको क्या मिलता है? टुंड्रा टाइप ऑफ़ क्लाइमेट मिल सकता है, पोलर टाइप ऑफ़ क्लाइमेट आप उसको कह सकते हैं। तो दुनिया में ऐसे 11 प्रकार के जलवायु मिलते हैं। यूपीएससी ने इस बार ऐसे दो प्रकार के जलवायु को पिक किया है है ना? ऐसे दो प्रकार के जलवायु को पिक किया है। उसमें से एक है सवाना। सवाना को क्यों पिक किया है? तो उसका कारण यह है कि सवाना या कह सकते हैं कि अफ्रीका में एक मूवमेंट चल रहा है, Africa for forest, Africa A F R, Africa for forest restoration hundred. एक मूवमेंट अफ्रीका में काफ़ी ज़्यादा मज़बूत हुआ है हाल के दिनों में, Africa for forest restoration, 100 million hectares land को फॉरेस्ट के तहत लेके आना है। अफ्रीका में मूवमेंट बहुत पॉपुलर हो रहा है। यूपीएससी ने वो आइडिया पिक किया कि अफ्रीका में फॉरेस्ट को प्रमोट किया जा रहा है, तो चलो एक दो रीजन्स पूछ लेते हैं। तो यूपीएससी ने एक दो रीजन्स पूछ लिए, इक्वेटोरियल रीजन जो अफ्रीका में है और एक सवाना टाइप ऑफ़ ग्रासलैंड्स जो कि अफ्रीका में है। तो वहाँ से ऐसे दो सवाल बनते हैं। तो देखते हैं ये क्वेश्चन क्या है। ये सवाना टाइप ऑफ़ क्लाइमेट के संदर्भ में पूछा गया है। सवाना टाइप ऑफ़ क्लाइमेट का मतलब हो गया 10 से 30 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में कॉन्टिनेंट के सेंटर में पाया जाता है। कीनिया, इथोपिया, अगर हम अफ्रीका की बात करते हैं तो इस रीजन में हमको सवाना टाइप ऑफ़ क्लाइमेट मिलता है। ठीक है, पढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। सवाना की वनस्पति में बिखरे हुए छोटे वृक्षों के साथ, बिखरे हुए छोटे वृक्षों के साथ स्टंटेड ट्रीज हैं, छोटे वृक्ष के साथ घास के मैदान होते हैं, ग्रासलैंड्स होते हैं, किंतु विस्तृत क्षेत्र में कोई वृक्ष नहीं होते हैं। ये स्टेटमेंट है, इस स्टेटमेंट को क्वेश्चन नहीं करना है। यूपीएससी आपको एक स्टेटमेंट दे रहा है तो हमको इस बात को स्वीकार करना है कि ठीक है, सवाना टाइप ऑफ़ क्लाइमेट है, छोटे वृक्ष है, मान लेते हैं छोटे वृक्ष है, हम आपसे तर्क ही नहीं कर रहे हैं कि क्यों छोटे हैं, छोटे हैं। घास के मैदान होते हैं, होते हैं।
किंतु विस्तृत क्षेत्र में कोई वृक्ष नहीं होते, ठीक है सर, नहीं होते हैं, उसको ही मान लेते हैं। ऐसे क्षेत्र में वन विकास सामान्यतः एक या अधिक या कुछ परिस्थितियों के संयोजन के द्वारा निर्मित होते हैं। अब यूपीएससी कह रहा है कि आप इन सबको मान रहे हैं कि छोटे वृक्ष होते हैं, घास के मैदान होते हैं, और वन का विकास सामान्यतः एक या अधिक या कुछ परिस्थितियों के संयोजन से होता है। कहने का मतलब है कि अगर फॉरेस्ट का डेवलपमेंट हो रहा है तो there are certain conditions are required. अब यूपीएससी आपके सामने स्टेटमेंट देगा, है ना, कि वो कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो फॉरेस्ट के ग्रोथ को कंट्रोल करते हैं, नियंत्रित करते हैं। अब थोड़ा सा आपके सामने बस सवाना टाइप ऑफ क्लाइमेट रख देते हैं कि कहां पर है। देखिए, इसको मान लीजिए कोई भी continent A B C D X Y Z, कोई भी कॉन्टिनेंट आप इसको एक्सेप्ट कर लीजिए। इस कॉन्टिनेंट में 10 डिग्री 30 डिग्री, 10 से 30 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में इसके ईस्टर्न पार्ट में हमको मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट मिलता है और इसके सेंटर में हमको savanna type of climate S लिख देते हैं। ठीक है, अब इस बात को आप समझ लीजिए कि ये जो सवाना टाइप ऑफ क्लाइमेट है ये कॉन्टिनेंट के बीच में है और वर्षा होने के लिए, रेनफॉल होने के लिए एक इंपॉर्टेंट कंडीशन ये चाहिए कि कोई भी एरिया अगर कोस्ट के किनारे है तो ह्यूमिडिटी तो कोस्ट के पास ही है, ह्यूमिड कंडीशंस तो सबसे ज्यादा कोस्ट के पास ही है। सबसे ज्यादा अगर कह सकते हैं कि अगर कोई ह्यूमिड है तो वो ओशियंस हैं, तो कोई भी एयर जो इस ह्यूमिड रीजन से आके बहेगा तो कोस्टल एरियाज में ज्यादा वर्षा होगी, ये एयर यहां तक पहुंचते पहुंचते ड्राई हो जाएंगे, यानी यहां वर्षा बहुत कम होगी, यहां पर वर्षा बहुत कम होगी। इस तरफ से जो भी एयर एंटर करेगा उसका भी सेम कंडीशन होगा क्योंकि ये कॉन्टिनेंट के बीच में है। तो सेम कंडीशन क्या हो गया, ये बेचारा एक ऐसा क्षेत्र है जिसको प्यास तो लगा है लेकिन दोनों तरफ से जो हवाएं आती हैं उनके पास पानी नहीं है। तो थ्रू आउट द ईयर क्या कंडीशन होगा, एक डेफिशिट कंडीशन क्रिएट हो जाएगा, रेनफॉल हमेशा लेस होगा। क्लियर है? अब रेनफॉल लेस होगा तो आप सोच के देखिए ट्री क्या होंगे, ट्री तो स्टंटेड ही होंगे ना, छोटे ही वृक्ष होंगे बेचारे, क्या होंगे, एडेप्टेबिलिटी क्या होगा, एडेप्टेबिलिटी यही होगा कि पेड़ों का साइज कम होगा, सरफेस एरिया बढ़ाएंगे तो एवापोरेशन ज्यादा हो जाएगा, एवापोरेशन हो जाएगा तो खत्म हो जाएंगे। तो सर्वाइवल मैकेनिज्म, डिफेंस मैकेनिज्म क्या होगा, आपको अपने सरफेस एरिया को छोटा रखना पड़ेगा। आपके पत्तों का साइज बहुत ही छोटा हो जाएगा, ज्यादा बड़े पत्ते होंगे तो एवापोरेशन ज्यादा होगा, तो सब कुछ छोटा होता चला जाएगा, जितनी वर्षा कम होगी सब कुछ स्टंटेड होता चला जाएगा, है ना, ये सिचुएशन है। तो सवाना में ये कंडीशंस है। अब ये कह रहा है कि और कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो यहां पर फॉरेस्ट को कंट्रोल करते होंगे। तो सोच के देखिए कि एरिडिटी या या कह सकते हैं कि मॉइस्चर तो है ही सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर, इसके अलावा बिलकारी प्राणी और दीमक ये क्या करेंगे, दीमक उमक का क्या लेना देना है सवाना से? हो तो भी ठीक है, नहीं हो तो भी ठीक है, क्या फ़र्क पड़ता है? ये जो बिलकारी का मतलब है कि जिन जो चूहे चूहे हुए हैं, जो अर्थ के नीचे रहते हैं, ये क्या करेंगे? इनका कुछ खास लेना तो ऐसा थोड़ी ना कि सवाना को विषुवत रेखा बना देंगे या सवाना को डिजर्ट में बना देंगे तो इनका तो कुछ खास लेना देना नहीं होगा। दूसरा, आग, सूखा क्षेत्र है, ड्राई कंडीशंस हैं throughout the year dry conditions रहते हैं। अगर थोड़ा सा भी हवा तेज चला और जो भी ड्राई लीव्स हैं, अगर उन्होंने आग पकड़ ली तो थ्रू आउट द पूरे के पूरे इस फॉरेस्ट लैंड में आग की संभावना बढ़ेगी। क्यों? ध्यान से पढ़िए, छोटे वृक्षों के साथ साथ घास भी है और घास सूखा होगा और घास जल्दी आग पकड़ता है और आग पकड़ने के लिए फॉरेस्ट में घास की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। क्यों? क्योंकि गर्मी के दिनों में घास सूख जाते हैं और हवा चलती है तो उनके बीच में फ्रिक्शन होता है, फ्रिक्शन होता है तो बड़े आराम से वो आग पकड़ लेते हैं। अगर आपको कभी आग लगाना हो, मतलब आग मतलब कहने का मतलब ये है कि कभी भी ऐसा कुछ फॉरेस्ट में या कभी आप बाहर जा रहे हैं तो आप क्या करते हैं, किसी मोटे लकड़ी को नहीं लेते हैं, आप घास फूस को लेके ही पहले आग लगाते हैं, है ना, उसके बाद मोटी मोटी लकड़ी को लगाते हैं। तो कुछ वैसा कंडीशन। इसका मतलब है कि इस क्षेत्र में घास बहुत ज्यादा है तो आग या फायर जो है वो फॉरेस्ट को कंट्रोल करेगा। क्लियर है? चरने वाले तृणभक्षी प्राणी, पहले ही स्थिति खराब है, छोटे छोटे पेड़ हैं, स्टंटेड पेड़ हैं। जिराफ नाम का प्राणी सुने होंगे, इसी क्षेत्र में होता है, सवाना टाइप में, कीनिया में जंगल सफारी करने के लिए लोग जाते हैं। अब सोचे कि जिराफ का गला बहुत बड़ा है, पेड़ छोटे हैं, और उसको अगर भूख लगी तो क्या करेगा उस पेड़ का? तो कहने का मतलब है कि ऐसे जो, या अगर इनकी संख्या ज्यादा बढ़ती है, ऐसे हर्बीवोरस एनिमल्स की संख्या ज्यादा बढ़ती है, तो डेफिनेटली वो इस, इसको कंट्रोल करेंगे, ओवरऑल जो वेजिटेशन उसको कंट्रोल करेंगे, तो ये भी ठीक है। मौसमी वर्षा, चरने वाले तृणभक्षी भी कंट्रोल करेंगे, लेकिन इनकी भूमिका भी बहुत ज्यादा नहीं होगी, है ना। ऐसा थोड़ी नहीं कि कंप्लीटली ये कंट्रोल कर लेंगे, ऐसा भी नहीं है, क्योंकि ओवरऑल रीजन ये है कि ओवरऑल जो हर्बीवोरस प्लांट्स हैं उनका ग्रोथ भी यहाँ कम होगा, क्योंकि इकोसिस्टम में ओवरऑल रिसोर्सेज ही कम है। तो ओवरऑल रिसोर्सेज कम है तो इनकी संख्या बहुत ज्यादा नहीं होगी, और उनकी संख्या बहुत ज्यादा नहीं होगी तो ओवरऑल ये इफेक्ट नहीं कर पाएँगे। तो आग एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ये इंपॉर्टेंट फैक्टर नहीं है अगर हम लॉजिक लगाते हैं तो। मौसमी वर्षा, ये तो है ही, वर्षा ही सब कुछ कर रहा है। सवाना के ईस्टर्न पार्ट में अपेक्षाकृत जो फॉरेस्ट होंगे वो थोड़ा ज्यादा ग्रीन होंगे या ग्रीन कवर ज्यादा होगा। जैसे जैसे हम ईस्ट से वेस्ट की तरफ बढ़ेंगे या जैसे जैसे हम इंटरनल पार्ट ऑफ कॉन्टिनेंट की तरफ बढ़ेंगे, वैसे वैसे ह्यूमिडिटी की मात्रा कम होती चली जाएगी। इसमें तो कोई दो राय है नहीं। तो इसका मतलब है कि मौसमी वर्षा या सीजनल रेनफॉल है एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इमेजिन करिए कि इस क्षेत्र में जैसे मैंने आपको बताया कि रेनफॉल बहुत कम होता है, 50 टू 75, 50 टू 75 सेंटीमीटर का एनुअल रेनफॉल है, ठीक है। किसी साल अगर रेनफॉल कम हुआ तो, किसी साल ड्रॉट कंडीशंस हो गए तो, तो इमेजिन करिए कि ये सब कंट्रोल हो जाएँगे, छोटे वृक्ष, घास, है ना, ओवरऑल उनका ग्रोथ डिक्लाइन कर जाएगा।
मृदा के गुण, क्या ये भी फैक्टर होगा? तो मृदा के गुण जो है, अगर आप बढ़ा देंगे और पानी नहीं देंगे तो क्या बहुत ज़्यादा वहाँ पर फॉरेस्ट का ग्रोथ हो जाएगा? नहीं। वाटर एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। टेम्परेचर और वाटर, ये दो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होते हैं जो किसी भी जगह को कंट्रोल करते हैं या किसी भी जगह के आ, कह सकते हैं कि वेजिटेशन को कंट्रोल करने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो मैं ये कह सकता हूँ यहाँ पर कि इनमें से कौन कौन से फैक्टर्स हो सकते हैं, है ना? तो दूसरा होगा दूसरा होगा, चौथा होगा। जरा देखें कि दो और चार कहाँ कहाँ पर है। तो दो और चार हमको केवल सी में मिल रहा है। ध्यान से देखिए कि टू को टू को लेके हम श्योर हैं और फोर को लेके हम श्योर हैं, है ना? ये ट्रिकी क्वेश्चन था। तो टू को लेके हम श्योर हैं और फोर को लेके श्योर हैं कि ये तो पक्का होगा, ये दो कंडीशंस तो हैं। तो जरा हम देखें कि ये दो और चार वाले कंडीशंस कहाँ पर मिल रहे हैं, है ना? तो दो और चार वाले कंडीशंस हमको कहाँ मिल रहे हैं? दो और चार वाले कंडीशन हमको सी में मिल रहे हैं, है ना? अब यहाँ पर थर्ड है तो इसका मतलब है कि ये बड़ा फैक्टर नहीं है, जैसे मैंने आपको बताया था, एक इंपॉर्टेंट फैक्टर नहीं है, लेकिन इन सब में बेस्ट चॉइस हमको क्या नज़र आ रहा है? सी। क्लियर? तो इस तरह से आपको आंसर तक पहुँचना पड़ेगा। कई बार आपको स्ट्रॉन्ग लॉजिक, जो स्ट्रॉन्ग रीजन है पहले उनको सपोर्ट करना पड़ेगा। तो मुझे, मेरे लिए strong reasons two and four है। ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं सवाना की वनस्पति को कंट्रोल करने में। ठीक है? तो इस तरह से आपको इस आंसर तक पहुँचना है। अगले क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, ये भी वेजिटेशन से रिलेटेड क्वेश्चन यूपीएससी के द्वारा पूछा गया है। इस क्वेश्चन को भी देख लेते हैं, पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को। अच्छा, ये 60 वाला क्वेश्चन आ गया। अच्छा, इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं, देखते हैं ये क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन कह रहा है कि पत्ती कूड़ा या लीफ लिटर कहते हैं, मतलब जो भी पेड़ पौधों से जो पत्तियाँ खराब हो गई हैं वो जमीन पे गिर रही हैं, है ना, उसको लीफ लिटर कह दिया हमने। किसी अन्य जीवों या जियोम या जीवाश या बायोम्स कह सकते हैं कि तुलना में तेजी से विघटित होता है। कहने का ये मतलब है कि ये क्वेश्चन यहाँ तक कह रहा है कि दुनिया में जो भी क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं, जैसा मैंने आपको 11 प्रकार के जलवायु के प्रदेश बताए, तो ये कह रहा है कि एक ऐसा जलवायु प्रदेश है वहाँ जो भी पेड़ पत्तियाँ गिरती हैं वो बहुत जल्दी ही डिकम्पोज हो जाती हैं, खराब हो जाती हैं। अब इतना अगर हम सोचते हैं, इतना ही स्टेटमेंट ही पढ़ते हैं, बाकी हम नहीं पढ़ते हैं और केवल इतने ही स्टेटमेंट को सत्य मानते हैं, तो हम क्या सोचेंगे कि किस प्रकार का क्लाइमेटिक कंडीशन होना चाहिए। कोई भी चीज डिकम्पोज जल्दी कब होती है, ध्यान से देखिए, आप अपने ही अनुभव से सोचिए कि भारत एक यूनिक देश है, है ना, मतलब गर्मी भी है, ठंडी भी पड़ रही है, ह्यूमिडिटी भी बहुत है, कभी ड्राई कंडीशंस भी बहुत है। तो जरा सोच के देखिए कि भारत में जो मानसून का पीरियड है, जून जुलाई अगस्त सितंबर का महीना है, है ना? इन महीनों में टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा है और इन महीनों में ह्यूमिडिटी भी बहुत ज़्यादा है एयर में। आप कुछ खाना बनाएँ, हो सकता है कभी बनाए हो, या मम्मी ने कहा कि खा लेना, आपने खाना खाया नहीं दोपहर का, और शाम को आपको ध्यान आया कि चलो यार खाना खाते हैं। शाम को गए तो पता चला कि यार दाल दाल जो है उसमें से स्मेल आना शुरू हो गया। जनरली ऐसा होता है, गर्मी के दिनों में अगर आप देखेंगे, है ना, गर्मी के दिनों का मतलब है ह्यूमिड कंडीशंस में आप देखेंगे मानसून के पीरियड में तो आपको ऐसा कंडीशन नज़र आता है। लेकिन ठंड के दिनों में जैसे अभी शुरुआत हो रहा है, मम्मी ने कहा कि बेटा दाल बना के रखा हुआ है, खा लेना। नहीं खाए, है ना, कुछ करने लगे। शाम को देखा तो भूख लगी तो जाके देखा और खाने का मन किया तो खाए और देखे कि खराब नहीं हुआ है। इसका मतलब है कि ठंड के कंडीशन में नहीं होता है खराब। मार्च अप्रैल के महीने में अगर आप कोई चीज बाहर छोड़ देंगे तो जल्दी खराब नहीं होता है है ना, कोई भी चीज जल्दी खराब नहीं होता है। क्यों? मार्च अप्रैल के महीने में ड्राई कंडीशंस होते हैं, सूखा तो होता है, है ना, ड्राई कंडीशंस होते हैं, तापमान तो होता है लेकिन ड्राई कंडीशंस होते हैं। कोई भी चीज को डिकम्पोज होने के लिए दो चीजें बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, तापमान, टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी। तो अब हमको लॉजिक ये लगाना है कि अगर हमको दुनिया के जलवायु प्रदेश की समझदारी है कि यार दुनिया में ना ये 10-11 प्रकार की जलवायु पाई जाती है, तो हमको उस जलवायु प्रदेश के बारे में सोचना है, और वो यहाँ पर चार लिखा भी है तो ज्यादा सोचने की भी जरूरत नहीं है ग्यारह के बारे में, इन्हीं चार के बारे में सोच लेते हैं कि यार इन चारों में से सबसे ज्यादा टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी कहाँ पर रहता है। इतना भी करेंगे तो क्वेश्चन हो जाएगा। शंकुधारी वन ठंडा जगह होता है तो यहाँ तो कोई भी चीज खराब नहीं होगी, तो सोचने की जरूरत नहीं है, तो गलत ही हो जाएगा। पत्ती कूड़ा किसी भी बायोम की तुलना में तेजी से विघटित होते हैं, यहाँ तो खत्म ही नहीं होता है, जल्दी से डिकम्पोज ही नहीं होता, तो पहला तो बिल्कुल भी नहीं होगा। दूसरा शुष्क है, तो शुष्क मैंने कहा कि ड्राई कंडीशंस में कोई चीज जल्दी खराब नहीं होती, ह्यूमिडिटी का होना जरूरी है। और ये खुद कह रहा है, नहीं कह रहा अभी, लेकिन हम हमको तो मालूम है ना शुष्क का मतलब क्या होता है, तो बी भी नहीं होना चाहिए। शुष्क का मतलब ही है कि वहां पर कोई चीज जल्दी डिकम्पोज नहीं होगी। तीसरा है मैनग्रोव वन, मैनग्रोव फॉरेस्ट। तो मैनग्रोव फॉरेस्ट में क्या है, मैनग्रोव एक ऐसा फॉरेस्ट है जो कि कह सकते हैं कि फ्रेश वाटर और सेलाइन वाटर, उन दोनों के ट्रांजिशन वाले जोन में ये होता है। ट्रांजिशनल जोन में मैनग्रोव्स फॉरेस्ट होते हैं, जैसे कि भारत में सुंदरवन का क्षेत्र है ना, सबसे बड़ा जो है मैनग्रोव्स का फॉरेस्ट इंडिया में वही है। इंडिया में क्या पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मैनग्रोव फॉरेस्ट जो है वो हमारा यहीं पर अवस्थित है। तो एक मैनग्रोव फॉरेस्ट हो गया। तो ये ये एक क्या कह सकते हैं, ये एक क्लाइमेटिकल जोन नहीं है। जैसे कि शंकुधारी वन का क्षेत्र जो है वो क्लाइमेटिकल या क्लाइमेटोलॉजिकल रीजन है। शुष्क पर्णपाती वन ये क्लाइमेटोलॉजिकल रीजन है। मैनग्रोव वन ये क्लाइमेटोलॉजिकल रीजन नहीं है, सर्टेन सिचुएशंस हैं कि एक ऐसा सिचुएशन जहां पर ट्रांजिशनल जोन है, जहां पर ना वाटर बहुत ज्यादा सॉल्टी है ना वाटर बहुत ही फ्रेश है, उस कंडीशन में हमको मैनग्रोव होता है। तो ये क्लाइमेटोलॉजिकल रीजन नहीं है। तीसरा है उष्णकटिबंधीय वर्षावन, जीरो से टेन डिग्री के बीच का इक्वेटोरियल क्षेत्र। इक्वेटोर का इक्वेटर का जो क्षेत्र है या विषुवत रेखा का क्षेत्र है वो कौन सा क्षेत्र होता है? एक ऐसा रीजन जहां पर साल भर वर्षा होती है, throughout the year, every day in between two to four AM लगभग पॉसिबिलिटी हर दिन वर्षा की होती है।
और टेम्परेचर साल में दो बार यहाँ पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं, इक्वेटर पे साल में दो बार ट्वेंटी मार्च और ट्वेंटी थर्ड ऑफ़ सितंबर अर्थ के रेज 90 डिग्री पे पड़ते हैं, इसका मतलब थ्रू आउट द ईयर ये गर्म रहता है। तो गर्म भी है और ह्यूमिड भी है तो आंसर क्या होना चाहिए? डी। बाकी ना भी पढ़े ना तो फ़र्क नहीं पड़ता है। सिर्फ़ इतना ही पढ़ने से भी आप इस पार्टिकुलर क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए अब पढ़ते हैं इसको, देखते हैं। पत्ती कूड़ा लीफ लिटर किसी अन्य जीवाणु या बायोम की तुलना में तेज़ी से विघटित होता है और इसके परिणाम स्वरूप मिट्टी की सतह प्रायः अनावृत होती है है ना? मतलब मिट्टी मतलब हमको सॉइल नज़र ही नहीं आता है, सॉइल के ऊपर वो ढका रहता है या वो लगातार डिकम्पोज होता रहता है। पेड़ों के अतिरिक्त वन में विविध प्रकार के पौधे होते हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी कहाँ पाया जाता है? दो ही जगहों पे, एक इक्वेटोरियल रीजन में और दूसरा समुद्र के अंदर कोरल रीफ्स के रीजन में। और कोरल रीफ्स को कहा जाता है equatorial rain forest of the oceans. तो रेन फॉरेस्ट में सबसे ज़्यादा विविधता होती है, क्यों? क्योंकि टेम्परेचर और ह्यूमिड कंडीशंस हैं। आप ध्यान से देखिए, अपने आसपास ही देखिए कि मानसून के पीरियड में जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर के महीने में आसपास हर चीज़ें हरी भरी हो जाती हैं। बहुत सारे फूल आपको पेड़ों पे खिले हुए नज़र आते हैं और जैसे ही मौसम जाता है आपको विविधताएँ कम नज़र आती हैं, डाइवर्सिटी कम नज़र आती है। इसका मतलब है विविध प्रकार के पेड़ पौधे होते हैं, मतलब ह्यूमिड कंडीशन होगा, वार्म कंडीशन होगा। और बाकी लिख रहा है कि इसमें कुछ पौधे आरोह, आरोहण होते हैं, एपिफाइट्स होते हैं, मतलब मनी प्लांट जैसे कुछ पौधे होते हैं वो लगातार पेड़ के ऊपर, मतलब क्रीपर्स होते हैं, वो नीचे से चढ़ते हुए पेड़ के ऊपर चढ़ जाते हैं, कुछ पेड़ के ऊपर ही हो जाते हैं और ऊपर सनरेज के लिए कंप्लीट करते रहते हैं, तो वैसा कुछ होता है। तो कुल मिला के ये सारे कंडीशंस हमको बता रहे हैं उष्णकटिबंधीय वर्षावन की तरफ़। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होना चाहिए? डी इसका राइट आंसर होगा। चलिए मूव करते हैं अगले टॉपिक की तरफ़। ये तो हम लोगों ने सवाना वाला देख ही लिया है ना। एक सिंपल सा सवाल है, इस बार वाटर रिसोर्सेज के ऊपर जनरली सवाल आ ही रहा है क्लाइमेट के संदर्भ में या क्लाइमेट चेंज के संदर्भ में वाटर एक इंपॉर्टेंट इशू है, लेकिन इतना सिंपल सवाल पूछेगा ये नहीं पता था। सवाल बहुत आसान है, कभी आप लोगों ने एनसीईआरटी को केवल पलटा भी हो और एक इस इमेज को देख लिया हो तो भी ये क्वेश्चन हो सकता है। देखिए स्टेटमेंट क्या है, पृथ्वी ग्रह पर जल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, है ना। पृथ्वी पे वाटर पाया जाता है और यहाँ पर दो तीन स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट है नदियों और झीलों में जल की मात्रा भूजल की मात्रा से अधिक है। नदियों और झीलों में जल की मात्रा भूजल की मात्रा से ज़्यादा है। अब जरा देख लीजिए, ग्राउंड वाटर 30 परसेंट है, सरफेस वाटर 1.2 परसेंट है और स्टेटमेंट क्या कह रहा है, नदियों और झीलों में जल की मात्रा ज़्यादा है। मतलब मज़ाक हो रहा है क्या? अगर सोच के देखिए, अगर इस इमेज को ध्यान से देखें तो यूपीएससी इतना आसान स्टेटमेंट पूछ रहा है, है तो फैक्चुअल स्टेटमेंट है, तो बहुत ही factual statement, make make it और ब्रेक इट वाला सिचुएशन है। अगर आपको इंफॉर्मेशन मालूम होगा तो कर लेंगे, नहीं मालूम होगा तो चैलेंज होगा। अगर मेरे हिसाब से पूछें तो ऐसे इंफॉर्मेशन को मतलब बड़े आराम से एक बार भी आप पढ़ें और वाटर के डिस्ट्रीब्यूशन को समझें कि हमारे पास जो फ्रेश वाटर है वो सबसे ज्यादा कहाँ है, है ना, वन टू थ्री का रैंकिंग कर लें, ऐसे सवाल बड़े आराम से हो जाएँगे।
तो केवल इस बीच वाले ग्राफ या बीच वाले डेटा को भी आप देखते हैं तो भी ये पहला स्टेटमेंट आपको गलत नज़र आता है। भूजल की मात्रा से अधिक है तो पहला स्टेटमेंट तो गलत हो जाएगा। दूसरा स्टेटमेंट है, ध्रुवीय हिमछद और हिमनदों में जल की मात्रा भूजल की मात्रा से अधिक है। ध्रुवीय हिमनद यानी कि जो हमारे परमानेंट ग्लेशियर्स हैं, है ना, पोलर रीजन्स में जो है, या third pole of the world जिसको पामीर का नॉट कहा जाता है, वहाँ पर जो पोलर ग्लेशियर्स हैं, उन सब के वाटर को मिला लें तो उनमें जल की मात्रा, भूजल की मात्रा से अधिक है तो ग्लेशियर और आइस कैप्स में कितना वाटर है? 68 परसेंट। इसका मतलब है कि ग्राउंड वाटर से ज़्यादा है। तो ये स्टेटमेंट ठीक है, पहला स्टेटमेंट गलत है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? B is the right answer. NCERT में ये इमेज बना हुआ है, वहाँ से यूपीएससी ने एक क्वेश्चन पिक कर लिया, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। 64 नंबर का ये सवाल है, ब्लैक सॉइल के बारे में क्वेश्चन है, है ना। अगर ब्लैक सॉइल को सोचें कि ब्लैक है उसका कलर, और मान लीजिए कि हमारे दक्कन के पठार वाले रीजन में, खास करके महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में सबसे ज्यादा उसका एक्सटेंट मिलता है, तो काली कपास मृदा की रचना निम्नलिखित में से किसके अपक्षय से होगी? अपक्षय मतलब आप कह सकते हैं वेदरिंग का प्रोसेस। तो किस अपक्षय की प्रक्रिया के द्वारा ऐसी स्थिति उत्पन्न हुई? ये यूपीएससी ने क्वेश्चन बनाया। अब सोच के देखिए कि काली मिट्टी है, ब्लैक सॉइल है, तो ब्लैक सॉइल के लिए जो भी कंटेंट होगा वो ब्लैक ही होगा, या अपेक्षाकृत जिससे वो बना होगा, जो कंपोजिशन होगा ब्लैक होगा। तो ये जो ब्लैक सॉइल है इसमें या तो इसमें या तो आयरन की मात्रा ज्यादा होगी या तो सिलिका की मात्रा ज्यादा होगी, है ना। अगर है ना ब्लैक सॉइल है, और ऐसे सॉइल्स का निर्माण जो होता है वो वॉल्केनिक प्रोसेस से होता है। ब्लैक सॉइल है तो काफी बर्न होने के बाद ये होता है, तो उनका नेचर थोड़ा ब्लैक होता है, क्योंकि उनके में जो मेटेलिक कंटेंट हुए उनकी मात्रा भी ज्यादा होती है, जिसके कारण उनका कलर थोड़ा ब्लैक हो जाता है। क्लियर है। अब यहाँ कह रहा है कि किसके अपक्षय से हुई है, किसके वेदर, किसके टूटने फूटने की प्रक्रिया से इस मिट्टी का निर्माण हुआ है। तो यहाँ पर तीन चार स्टेटमेंट है, एबीसीडी। भूरी वन मृदा, इससे कोई लेना देना नहीं है। फिशर ज्वालामुखी चट्टान, ग्रेनाइट और सिस्ट, दो प्रकार का वॉल्केनिक इरप्शन होता है, एक फिशर टाइप का होता है और एक इरप्शन टाइप का होता है, कभी चर्चा करेंगे उसके बारे में। और तीसरा है सेल और चूना पत्थर। तो यहाँ पर ग्रेनाइट जो है और सिस्ट, ये दो हैं जिसके इरोजन से, या कह सकते हैं जिसके वेदरिंग से, जिसके टूटने फूटने से इस काली मिट्टी का निर्माण हुआ है। बेसिक सवाल है, है ना। हम लोगों ने अपने टेस्ट सीरीज में दो तीन बार इस क्वेश्चन को कवर किया था सॉइल्स के ऊपर, तो ब्लैक सॉइल को भी देखा था। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो ग्रेनाइट और सिस्ट होगा, ठीक है, ध्यान रखना है। अभी चर्चा नहीं कर रहे हैं कि ग्रेनाइट और सिस्ट कैसे बनता है, क्या कंपोजिशन होता है, लेकिन C is the right answer, इसको स्वीकार कर लीजिए, बेसिक सवाल था ये, ठीक है। ये कुछ 10-12 क्वेश्चंस थे जो हम लोगों को समझना था कि इस बार यूपीएससी के प्रारंभिक परीक्षा में ज्योग्राफी के सेक्शन से सवाल पूछे गए थे, ठीक है।
सवालों को देख के एक बात तो समझ में आता है कि भूगोल के जो सवाल पूछे गए हैं या ज्योग्राफी के जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, वो फंडामेंटल नेचर के भी हैं, कॉन्सेप्चुअल नेचर के भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इंफॉर्मेशन नेचर के भी क्वेश्चंस हैं, मतलब इंफॉर्मेशंस भी हैं, जैसे वाटर वाला मैंने आपको बताया इंफॉर्मेशन बेस्ड भी है, और कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो करंट अफेयर से भी ड्रिवन है। करंट करंट अफेयर से ड्रिवन होके, इसका मतलब नहीं कि करंट अफेयर बेस्ड ही हो गए हैं, करंट अफेयर्स के आइडिया से उन्होंने फंडामेंटल क्वेश्चंस भी बनाया है और कुछ इंफॉर्मेशन बेस्ड क्वेश्चंस भी क्रिएट किए हैं। ठीक है, जैसे कि करंट अफेयर्स के आ, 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 से मोटिवेट होके इंफॉर्मेशन बेस्ड क्वेश्चन कैसे बने, एक मैप वाला क्वेश्चन जो मैंने आपको उड़ीसा के रिवर्स के संदर्भ में चर्चा करके बताया कि कैसे साइक्लोन गुलाब आया और गुलाब से कैसे दो रिवर्स के अंदर फ्लडिंग हुई और वो यूपीएससी के लिए एक आइडिया बन गया कि मैप बेस्ड क्वेश्चंस क्रिएट कर लेते हैं। तो कहने का ये मतलब है कि इस बार का पेपर ट्रिकी है ज्योग्राफी का, और जो क्वेश्चंस हैं उनका लेवल ऑफ टफनेस जो है कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस का भी काफी ज्यादा है, और जो आइडिया पिक किया गया है वो आइडिया कई बार हम इग्नोर कर देते हैं, जिसके कारण ये सवाल कुछ कुछ सवाल जो है थोड़े से टफ हो गए हैं या ट्रिकी हो गए। चलिए एक छोटा सा डिस्कशन हम इन्वायरमेंट को लेकर भी कर लेते हैं। लगभग चौदह पंद्रह क्वेश्चन हैं इन्वायरमेंट के सेक्शन से जो 2021 के हमारे इस पेपर में आया है। ठीक है, क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले एक चीज जो है वो ये है कि इकोसिस्टम और एनवायरमेंट को जब हम पढ़ते हैं तो बहुत सारे उसके कॉन्सेप्ट्स को देखते हैं। जैसे इकोसिस्टम में बहुत प्रकार के जो जीव जंतु हैं उनका क्या रोल है, है ना, वो क्या रोल प्ले कर रहे हैं, ऐसे क्वेश्चंस की भी संख्या इस बार देखने में काफी ज्यादा है। कुछ पॉल्यूशन रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं। एनवायरमेंट हम पढ़ रहे हैं तो कुछ पॉल्यूशन रिलेटेड क्वेश्चंस को भी हमको तैयार करना पड़ेगा, तो पॉल्यूशन रिलेटेड क्वेश्चंस भी यूपीएससी के द्वारा पूछा गया है। मतलब कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि पॉल्यूशन के दायरे में आते हैं। इस संदर्भ में हमको थोड़ा सा सिलेबस मालूम होना चाहिए कि एनवायरमेंट का सिलेबस क्या है, और अगर एनवायरमेंट के सिलेबस को समझ लेंगे तो तैयारी करना आसान होगा, हर उस डायमेंशन को टच करेंगे। और इस साल के जो 14-15 क्वेश्चंस आए हैं वो इसी बात को बताते हैं कि लगभग हर टॉपिक को टच किया गया है एनवायरमेंट के। ऐसा कोई भी एरिया नहीं है, ऐसा कोई भी डोमेन एनवायरमेंट का नहीं है जिसको टच नहीं किया गया है। मतलब एक वाइड स्प्रेड क्वेश्चंस को रखा गया है, ऐसा नहीं कि किसी एक पार्टिकुलर सेक्शन से क्वेश्चंस बनाए गए हैं, हर सेक्शन से कोशिश किया गया है कि क्वेश्चंस को टच करें, क्वेश्चंस बनाएं। इस संदर्भ में जो सजेशन है आपके लिए वो ये है कि एनवायरमेंट के सेक्शन को आप कंप्लीटली प्रिपेयर करें, क्योंकि लगभग सारे सेक्शंस को टच किया गया है। वो सेक्शंस क्या हैं तो देखिए, प्रारंभिक परीक्षा में दो तीन बातों को रखा गया है। ये जो सिलेबस है आपका प्रीलिम्स एग्जामिनेशन का, उसमें दो तीन चीजों को रखा गया है। एक पर्यावरणीय परिस्थितिकी के संदर्भ में, दूसरा जैव विविधता के संदर्भ में और तीसरा जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में। तो इकोसिस्टम या आ, कह सकते हैं कि परिस्थितिकी जो है उसके संदर्भ में भी यूपीएससी ने सवाल बनाया है। जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी के संदर्भ में भी यूपीएससी ने क्वेश्चंस फ्रेम किया है और क्लाइमेट चेंज से जोड़ के भी जो चैलेंजेस हैं, खास करके पॉल्यूशन रिलेटेड इश्यूज हैं, उस पर भी यूपीएससी ने क्वेश्चंस बनाए हैं। इसी को थोड़ा सा और डिकोड करते हैं तो कंजर्वेशन भी एक इंपॉर्टेंट इशू है। अगर जैव विविधता की बात कर रहे हैं तो बायोडाइवर्सिटी के अपने चैलेंजेस भी हैं, है ना, उसके अपने चैलेंजेस भी हैं, तो कंजर्वेशन रिलेटेड क्वेश्चंस भी बन रहे हैं, पर्यावरण प्रदूषण और क्षरण रिलेटेड भी क्वेश्चंस हैं, और मतलब इन सारे आयामों से, यानी कि हमको ecosystem, biodiversity, climate change, pollution, हर डोमेन से क्वेश्चंस प्रारंभिक परीक्षा में नजर आ रहे हैं। तो इस संदर्भ में जो सजेशन है वो ये है कि आपको कंप्लीटली एनवायरनमेंट का जो सेक्शन है वो प्रिपेयर करना चाहिए। फटाफट इस सेक्शन को देखते हैं, है ना, कोशिश करते हैं कि 10-15 मिनट्स में इन क्वेश्चंस को हम देख लें, कंप्लीट कर लें। ये जो क्वेश्चन है ये पॉल्यूशन से रिलेटेड है, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन से रिलेटेड इश्यूज पे क्वेश्चन फ्रेम किया गया है। क्वेश्चन पढ़ते हैं, ताम्र प्रगलन, कॉपर स्मेल्टिंग, ताम्र को कॉपर कहते हैं, तो कॉपर स्मेल्टिंग संयंत्रों के बारे में चिंता का कारण क्या है, क्या इश्यूज हैं, क्या कंसर्न्स हैं, उसके रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। तीन स्टेटमेंट दिया हुआ है। पहला स्टेटमेंट है वे पर्यावरण में कार्बन मोनोऑक्साइड को घातक मात्राओं में निर्मुक्त करते हैं। देखिए कीवर्ड क्या है, पर्यावरण में कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड क्या है, एक प्रकार का कह सकते हैं कि पॉइजनस गैस है। हमारे शरीर में जो कह सकते हैं कि ब्लड है, ब्लड में हेमोग्लोबिन होता है, हेमोग्लोबिन के साथ वो अटैच हो जाता है, उसको मूव नहीं करने देता है। हेमोग्लोबिन ऑक्सीजन कैरियर है, ऑक्सीजन को कैरी करता है और सारे हमारे सेल्स तक ऑक्सीजन को पहुंचाता है। हेमोग्लोबिन को जब ये रोक लेता है, ब्लॉक कर देता है उसके मूवमेंट को, तो एक कह सकते हैं कि आपका सांस घुटने लगता है, दम घुटने लगता है, उसके बाद वो व्यक्ति गुजर जाता है। तो यहाँ क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये कह रहा है कि ताम प्रगलन संयंत्रों के बारे में चिंता का कारण क्या है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि ये पर्यावरण में कार्बन मोनोऑक्साइड को घातक मात्राओं में रिलीज करते हैं। ठीक है, तो क्या आप श्योर हैं कि घातक मात्रा में रिलीज करता है? तब तो सारे कॉपर स्मेल्टिंग प्लांट को बंद कर देना चाहिए। अगर घातक मात्रा में रिलीज करता है तो कॉपर स्मेल्टिंग प्लांट के आसपास के सब लोग गुजर जाएँगे। लॉजिक से सोच के देखिए, घातक मात्रा में रिलीज नहीं करता है लेकिन रिलीज करता है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है, लेकिन इतना नहीं रिलीज करता है कि आसपास के लोगों का thank you हो जाए। क्लियर है? तो कहने का यह मतलब है कि पहला स्टेटमेंट लॉजिक से भी सोचेंगे ना तो डेफिनेटली रिलीज करता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन घातक मात्रा में करता है नहीं, ये नहीं है। नहीं तो कॉपर स्मेल्टिंग प्लांट में काफी डेथ रेट होते है ना, वैसा हमको नजर नहीं आता है। तो पहला स्टेटमेंट इस संदर्भ में गलत है। दूसरा है ताम्र मल, कॉपर स्लैग। कॉपर स्लैग का मतलब है कि जब आप कॉपर को गर्म करते हैं तो उसके साथ साथ बहुत सारे बाई प्रोडक्ट्स भी निकलते हैं, बहुत सारे आप कोक का इस्तेमाल करते हैं, चारकोल का इस्तेमाल करते हैं और उसको बर्न करते हैं, उसको हीट करते हैं, तो उस पूरे प्रोसेस में कुछ स्लैग निकलता है, कुछ जो बचा खुचा हिस्सा है वो भी निकलता है।
पर्यावरण में इससे कुछ हैवी मेटल्स जाएँगे तो कॉपर भी एक मेटल है, उसके साथ और भी जो इंप्योरिटीज होंगी, कुछ अन्य मेटल होंगे, वो भी स्लैग के साथ बाहर आ जाएँगे और इन्वायरमेंट का हिस्सा बन जाएँगे। तो ये बात तो ठीक है, ये पॉइंट तो ठीक है, तो दूसरा स्टेटमेंट ठीक है। तीसरा, सल्फर डाइऑक्साइड को एक प्रदूषक के रूप में निर्मुक्त करता है। कॉपर को बर्न करेंगे, कॉपर के साथ बहुत सारे आ, कह सकते हैं कि पॉल्यूटेंट्स होंगे और उसको जब आप बर्न करेंगे तो उस पूरी प्रक्रिया में सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड, ये सारे जो चीजें हैं वो निकलती हैं। तो तीसरा स्टेटमेंट भी ठीक है। अब अगर ये कहता ना घातक मात्रा, घातक मात्रा, घातक मात्रा, तो ऐसे स्टेटमेंट में सारे स्टेटमेंट गलत हो जाते हैं। निकलते हैं लेकिन घातक मात्रा में नहीं निकलते हैं। तो दूसरा और तीसरा ये दोनों स्टेटमेंट ठीक है। पहला स्टेटमेंट इसलिए गलत है क्योंकि घातक मात्रा लिखा हुआ है, ठीक है। तो टू और थ्री इसका राइट आंसर होगा। तो यहाँ पर बी सेवनटीन का जो बी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पे चलने से पहले हमारे टेस्ट में हमने इस पे क्वेश्चन नहीं बनाया था, लेकिन ये आइडिया कहाँ से आया तो बेसल कन्वेंशन से रिलेटेड आर्टिकल आया हुआ था, उससे यूपीएससी ने पिक किया है और वहाँ पर सेम ऐसे ही स्टेटमेंट वहाँ पर लिखे हुए थे, उन स्टेटमेंट को फ्रेम करके यूपीएससी ने सवाल बना लिया है। इसका मतलब है कि थोड़ी रीडिंग ज्यादा हो गई। देखिए रिसर्च गेट डॉट नेट, मतलब यूपीएससी काफी पढ़ रहा है, ठीक है। तो आप भी इस आर्टिकल को या रिसर्च गेट नाम के इस जर्नल को थोड़ा सा ध्यान में रखिए और कुछ पॉल्यूशन रिलेटेड या कुछ एनवायरमेंट रिलेटेड अगर इसमें कुछ आर्टिकल्स आते हैं तो थोड़ा सा उसमें इंटरेस्ट लीजिए। दूसरा देख लेते हैं, एक अठारहवें नंबर का जो सवाल है उसको देखते हैं, वो क्या है। भट्टी तेल। भट्टी तेल क्या होता है, या कह सकते हैं फर्नेस ऑयल कह सकते हैं इसको, हैवी ऑयल कह सकते हैं। इसको देख लीजिए। देखिए जो क्रूड ऑयल होता है उसको हम अलग-अलग टेम्परेचर पर प्रेशर पे जब उसको हीट करते जाते हैं तो अलग-अलग प्रोडक्ट्स उससे या उसके बाई प्रोडक्ट्स निकलते हैं। उसमें से एक इंपॉर्टेंट है जो है वो डीजल फ्यूल और हीटिंग ऑयल या हैवी ऑयल्स कह सकते हैं, ठीक है। दुनिया के बहुत सारे देशों में जहाँ पर ऑयल का प्रोडक्शन काफी ज्यादा हो रहा है, है ना, वो उसका इस्तेमाल किस लिए किस लिए करेंगे, हीटिंग के लिए कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए कर सकते हैं। दिल्ली एनसीआर के रीजन में ही देखिए, जब लाइट चली जाती है तो जनरेटर्स रन होने शुरू हो जाते हैं। वो जनरेटर्स कई बार डीजल और हैवी ऑयल का भी इस्तेमाल करते हैं, है ना। अब इस टॉपिक को देखिए, ये भी पॉल्यूशन से रिलेटेड ही टॉपिक लग रहा है। भट्टी तेल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर या फर्नेस ऑयल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। दो तीन स्टेटमेंट दिया हुआ है और हमको देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट ठीक है। यह तेल परिष्कर यह तेल रिफाइनरों का एक उत्पाद है। तो यहाँ पर जब फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन की प्रक्रिया से होकर गुजरता है, अलग-अलग तापमान पे जब क्रूड ऑयल को हीट किया जाता है तो अलग-अलग प्रोडक्ट्स निकलते हैं। तो क्या रिफाइनरी का हिस्सा है? तो डेफिनेटली है। तो पहला स्टेटमेंट तो ठीक हो गया। दूसरा, कुछ उद्योग उसका उपयोग ऊर्जा पावर उत्पादन के लिए करते हैं, होता है एनर्जी प्रोडक्शन के लिए।
है ना, इसका इस्तेमाल किया जाता है। खास करके वेस्ट एशिया के देशों में जिनके पास ऑयल बहुत ज़्यादा है, वो इससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए भी इसका इस्तेमाल करते हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट भी ठीक है। इसके उपयोग से पर्यावरण में गंधक का उत्सर्जन होता है है ना, गंधक भी इससे रिलीज़ होता है, तो हाँ इसमें पॉल्यूटेंट्स होते हैं, हैवी ऑयल है तो वो इसमें रिलीज़ भी होता है, तो तीसरा स्टेटमेंट भी ठीक है। तो यहाँ पर पहला, दूसरा, तीसरा, ये तीनों स्टेटमेंट ठीक होंगे। पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों स्टेटमेंट ठीक होंगे। तो यहाँ पर राइट आंसर इसका डी होना चाहिए, ठीक है। हिंदू में इसको लेके आर्टिकल आया था। अब थोड़ा सा आपको बता देते हैं कि क्यों ये सवाल बना। ये सवाल इसलिए बना क्योंकि केरला के तट पे केरला गवर्नमेंट का एक रिफाइनरी है, उससे फर्नेस ऑयल एक लार्ज क्वांटिटी में वो रिलीज़ हो गया था कोस्टल एरिया में। उससे ओशन पॉल्यूटेंट या कह सकते हैं कि ओशन का पॉल्यूशन हुआ, और पॉल्यूशन हुआ तो उस संदर्भ में यूपीएससी ने इस फर्नेस ऑयल से रिलेटेड क्वेश्चंस बनाए हैं। तो कहने का ये मतलब है कि ऐसे ही नहीं यूपीएससी का मन किया कि फर्नेस ऑयल से बना दिया जाए। केरला के पास एक ऐसी ट्रेजेडी हुई है ना, बिल थाउजेंड्स ऑफ लीटर्स जो है फर्नेस ऑयल वो रिलीज हुआ, और वैसे स्थिति में यूपीएससी के द्वारा ये क्वेश्चन बनाएगा। तो डी इसका राइट आंसर होगा, ये आपको ध्यान में रखना है। ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं, ये क्या है, वही है बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड है, है ना, कुछ फर्न, लाइकेन, मॉस, छत्रक, इसके बारे में पूछा है। प्रकृति में निम्नलिखित में से किस जीव या जीवों के मृदा विहीन सतह पर उगने की संभावना है। मतलब ये कह रहा है कि तीन चार नाम दे दिए हैं और आपको बताना है कि इनमें से कौन ऐसे हैं जो विदाउट सॉइल भी ग्रो कर सकते हैं। अब यहाँ दिमाग ये मत लगाइएगा, हाइड्रोफोनिक सोचने लगेगा कि हाइड्रोफोनिक में तो किसी भी प्लांट को बिना मिट्टी के उगाया जा सकता है, वहाँ तक नहीं जाना है। यहाँ पर तीन चार नाम दिए हैं और हमको कैलकुलेट करना है कि इनमें से कौन कौन से प्लांट हैं जो विदाउट सॉइल भी उगाए जा सकते हैं। तो यहाँ फर्न है, लाइकेन है, मॉस है, छत्रक है। छत्रक मतलब मशरूम हो गया, फर्न को फर्न ही कहते हैं, है ना, इंग्लिश में भी हिंदी में भी। तो फर्न क्या होते हैं, ऐसे छोटे छोटे लीव्स वाले प्लांट होते हैं और इनको सॉइल की जरूरत होती है, विदाउट सॉइल ये ग्रो नहीं करते हैं। जनरली किसी पेड़ पौधों के जड़ में होते हैं या शेड वाले कंडीशन में होते हैं, मतलब इनको शेडी कंडीशन अच्छा लगता है, इनको थोड़ा ह्यूमिड कंडीशन भी अच्छा लगता है, लेकिन इनको सॉइल चाहिए। इनके रूट्स होते हैं, विदाउट रूट्स के ये प्लांट नहीं होते हैं और रूट्स के लिए आपको सॉइल की जरूरत पड़ती है न्यूट्रिशन के लिए। तो फर्न तो ये तो नहीं होगा, यानी कि इसमें कह रहे हैं मृदा विहीन सतह की जरूरत है, तो फर्न नहीं होगा। लाइकेंस, ये कुछ ऐसा, पहाड़ों में भी आप देखिए कि चट्टान है, उस चट्टानों में थोड़ा सा भी अगर शेड है, है ना, ठंड पड़ रही है या उस पर शेड पड़ रहा है और उसमें थोड़ा सा ह्यूमिडिटी है, पानी है, तो उसमें काई जम जाती है। तो इसका मतलब है कि इनको बहुत ज्यादा न्यूट्रिशन के लिए सॉइल की जरूरत नहीं पड़ती है। इनको क्या चाहिए, इनको थोड़ा सा ह्यूमिड कंडीशन चाहिए। ह्यूमिड कंडीशन में ये ग्रो करना शुरू कर देते हैं। तो लाइकेन हो सकता है, विदाउट सॉइल भी ग्रो कर सकता है। मॉस, इसको भी देख लेते हैं थोड़ा सा, है ना।
ये है मॉस। पानी में कई बार आप देखेंगे कि ग्रीन ग्रीन सा लेयर है, उसको एल्गल ब्लूम भी कहते हैं। एल्गी एल्गी सा पूरा नजर आएगा, ग्रीन ग्रीन सा कलर नजर आएगा। ये जो पतले पतले से या बिल्कुल ग्रीन ग्रीन का कवर जो पानी पे फैल जाता है, आपको क्या लगता है उसके रूट्स जमीन तक जाते हैं? नहीं, उसको केवल क्या ह्यूमिड कंडीशन चाहिए होता है। और न्यूट्रिशन के लिए वो किस पे डिपेंडेंट हो जाते हैं? उस वाटर रिसोर्स में जो भी फर्टिलाइजर है ना, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास आ रहा है, उन सबको वो यूज करके अपना फूड का प्रोडक्शन करना शुरू कर देते हैं। उनको रूट्स बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है, उनको सॉइल के मीडियम की जरूरत नहीं है, उनको ह्यूमिड कंडीशन चाहिए और न्यूट्रिशन चाहिए। और न्यूट्रिशन अगर मिल गया और पानी मिल गया तो ये कहीं पर भी फैल जाएंगे। जैसे कि आप कई बार वाटर बॉडीज में देखते होंगे बड़ा उथला सा, गंदा सा, हरा हरा सा कलर है, उसको एल्गल ब्लूम कहते हैं। तो लाइकेन और मॉस ये दो इसके होंगे। छत्रक, मशरूम, कभी भी आपने मशरूम देखा है कि बिना सॉइल में हो, उसको सॉइल की जरूरत पड़ती ही है। जनरली सोच के देखेंगे ये भी एक प्रकार का एल्गी ही है, लेकिन इसको सॉइल्स की जरूरत पड़ती है। तो फोर्थ और आंसर नहीं होगा, फर्न भी नहीं होगा, क्योंकि इसको भी, इसके भी रूट्स होते हैं और रूट्स होते हैं तो जमीन की जरूरत इसको पड़ेगी। तो पहला और चौथा नहीं होगा, दूसरा और तीसरा इसका राइट आंसर होगा। सी या ट्वेंटी का सी इसका राइट आंसर होगा। अब आप सोचेंगे कि ये सवाल क्यों पूछा, तो ये सवाल इसलिए पूछा क्योंकि क्लास इलेवेंथ के बायोलॉजी की किताब में इन तीन, तीनों चारों का एग्जाम्पल देके बताया गया है कि ये रूट वाले प्लांट हैं, ये बिना रूट के प्लांट है, ये पानी में भी हो सकते हैं और ये बिना मतलब ये बिना जमीन के भी हो सकते हैं, ये केवल पानी में ही हो सकते हैं, इनको ह्यूमिड कंडीशन चाहिए। यूपीएससी ने एज it is वहां से क्वेश्चन उठाया और वो सवाल बना दिया, मतलब बेसिक क्वेश्चन है ये। चलिए मूव करते हैं आगे। निम्नलिखित में से किसका उपयोग प्राकृतिक मच्छर प्रतिकर्षी या मॉस्क्यूटो प्रतिकर्षी का मतलब होता है मॉस्क्यूटो रेपेलेंट, तो मॉस्क्यूटो रेपेलेंट के रूप में किसको तैयार किया जाता है? तो आप लगातार न्यूज में पढ़ रहे होंगे वायरल डिजीज और सब सारी चीजें, है ना, इंसेफेलाइटिस, डेंगू, मलेरिया। तो ऐसे में हम जो जो भी मॉस्क्यूटो रेपेलेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे घर में ऑल आउट जला रहे हैं या जो भी मॉस्क्यूटो रेपेलेंट हम यूज कर रहे हैं, वो सब केमिकल बेस्ड है, उसके अपने हार्मफुल इफेक्ट हैं। तो क्या नेचुरल है ना, प्राकृतिक मच्छर प्रतिकर्षी रेपेलेंट्स भी हैं? तो एक महत्वपूर्ण इसमें से है लेमन ग्रास। खूब सारे आर्टिकल्स आए थे इस पे, खूब सारे आर्टिकल्स आए थे, और केवल लेमन ग्रास ही नहीं, और क्या क्या हो सकता है, है ना, जो एक अल्टरनेटिव हो सकता है बेहतर, उसके ऊपर एक आर्टिकल आया हुआ था। मतलब बहुत सारे आर्टिकल्स आए थे। एक आर्टिकल जो मुझे बहुत अच्छा लगा था वो मैंने इंडिया टुडे का देखा, तो मैंने आपके लिए बताया कि वहां से यूपीएससी को आइडिया लगा होगा कि केवल लेमन ग्रास ही नहीं, उसके साथ साथ और भी बहुत सारे तीन चार और भी थे, है ना। कपूर की भी चर्चा उसमें थी, लौंग की भी चर्चा उसमें थी, और लहसुन होता है उसकी भी चर्चा थी कि उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि लहसुन को गर्म कर दीजिए और उसके पानी से नहा लीजिए। भाई साहब लहसुन के पानी से कौन नहाता है, लेकिन उसमें एक आइडिया था कि अगर मच्छर से बचना है तो कर सकते हैं, तो कुछ ना हो तो वैसा भी किया जा सकता है। तो लेमन ग्रास उसका एग्जाम्पल होगा। लेमन ग्रास बहुत पॉपुलर है, बहुत कॉमन है, किसी भी नर्सरी में आप जाएंगे तो ये लेमन ग्रास मिल जाता है, कुछ इस तरह का दिखता है।
है ना? तो इसका जो राइट आंसर होगा 21 का वो सी लेमन ग्रास होगा। ठीक है, चलिए मूव करते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, ये भी यूपीएससी को बड़ा मजा आ रहा है इस बार ऐसे सवाल बनाने में। तो यहाँ पर यूपीएससी ने एक ऐसा क्वेश्चन भी बनाया है, ये भी बेसिक क्वेश्चन है, बायोलॉजी की किताब में है, एनसीईआरटी की बुक में है। क्वेश्चन किसके ऊपर है? ऑटोट्रॉफ्स के ऊपर है। ऑटोट्रॉफ्स का मतलब है कि वैसे जीव जो अपना खाना खुद ही बना लेते हैं, उनको किसी और की जरूरत नहीं है। सूर्य की रोशनी मिली, फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया हुई और उन्होंने अपना भोजन बना लिया, जैसे कि प्लांट्स। लेकिन यहाँ प्लांट्स तो लिखा नहीं है, तो इसका मतलब है कि कुछ नाम लिखे हुए हैं, आपको उसमें से चूज करना है कि कौन ऑटोट्रॉप है। फूड चेन और फूड वेब में ऑटोट्रॉफ्स फाउंडेशन है। मछलियां तो बाद में आएंगी, पहले मछलियों का भोजन तैयार होगा और ये मछलियों का भोजन है ऑटोट्रॉफ्स। आप लोग आगे पढ़ेंगे फाइटोप्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन, जूजेंथले, बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे जीव हैं, है ना। अगर वो ना हो तो पूरा का पूरा इकोसिस्टम सर्वाइव नहीं कर सकता है, पूरा फूड चेन और फूड वेब नहीं बन सकता है। तो ऑटोट्रॉफ्स मोस्ट फंडामेंटल हैं, किसी भी इकोसिस्टम का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा वो है। तो यूपीएससी ने वहां पर तीन चार नाम दिए हैं, कापीपोड, साइनोबैक्टीरिया, डायटम और फॉर्नी फॉर्निफेरा। ये तीन चार बताए हैं और पूछा है इसमें से बताइए कि कौन अपना खाना खुद बना लेते हैं, कौन ऑटोट्रॉप्स हैं। यही है ना क्वेश्चन। इन जीवों पर विचार करिए और उपयुक्त में से कौन से जीव महासागरों की आहार श्रृंखलाओं में प्राथमिक उत्पादक हैं, ऑटोट्रॉप्स हैं, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं, किसी और से खाना नहीं लेते, अपना खाना खुद बना लेते हैं, है ना। अपना खाना खुद बनाने का मतलब क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड लिया, H2O मिला, पानी मिला और फोटोसिंथेसिस सनलाइट मिला, उसकी प्रक्रिया से अपने फूड को बनाने लगे, जैसे प्लांट करते हैं, है ना। तो ऐसे ऑटोट्रॉप्स। तो यहां पर तीन चार नाम दिए हैं। ये एक छोटा सा, एक बहुत ही वन से टू एम एम का एक छोटा सा जीव होता है, ये दूसरे को खा खा के अपना आ, काम चलाता है। तो कॉपी पोड तो नहीं होगा, है ना। ये है कॉपी पोड, देखिए ये इसके सेंसर्स लगे हैं, वो हमेशा किसी ना किसी के खोज में रहता है कि अपना पेट भरना है। तो इसका मतलब है ये अपना खाना खुद नहीं बनाता है। दूसरा है साइनोबैक्टीरिया। ये साइनोबैक्टीरिया जो अभी एल्गल ब्लूम और काई जैसा दिखा रहे थे ना, ये किसी और चीज पे नहीं, ये अपना खाना खुद बनाते हैं, तो ये अपना काम खुद करते हैं, मतलब ऑटोट्रॉप्स हैं, फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया से करते हैं। डायटम, डायटम क्या होता है? डायटम समुद्र के नीचे ये प्लांट्स ही होते हैं, लेकिन ये समुद्र में डूबे हुए होते हैं, और समुद्र में डूबे हुए तो इनका कलर ग्रीन ना होकर थोड़ा सा ब्राउनिश कलर का होता है। मतलब समझ लीजिए कि कोई एक पेड़ है जो ग्रीन कलर का ना होकर थोड़ा सा ब्राउनिश कलर का हो गया, बहुत छोटे छोटे से ये, इनको डायटम्स कहा जाता है। डायटम्स महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है। डायटम्स अगर ना हो तो कोरल रीफ्स नहीं हो सकते, उनके साथ ही जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर दो हैं, साइनोबैक्टीरिया और डायटम, ये दो ऐसी चीजें हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं, they are autotrophs, they are primary producers. तो यहाँ ये है, ये जो है जिसका नाम है फॉर्निफेरा, इसका ये जो बड़ा वाला स्पेस देख रहे हैं, इस बड़े वाले स्पेस में छोटे छोटे जो भी माइक्रो या एमएम में जो छोटे छोटे जीव होते हैं उनको वो कैच करता है और कैच करके वो खाता रहता है। इसका मतलब ये ऑटोट्रॉफ नहीं है। तो यहाँ पर आंसर क्या होना चाहिए, टू और थ्री का। इस पर ज्यादा चर्चा नहीं कर रहा हूं, बेसिक क्वेश्चन है, बायोलॉजी की किताब में वो दिया भी है, हमने अपने टेस्ट सीरीज में या टेस्ट के क्वेश्चन में भी इसको इंक्लूड किया था। टू थ्री खोज लीजिए, जहां मिल जाएगा वो राइट आंसर होगा। तो ट्वेंटी टू का जो राइट आंसर होगा वो बी इसका राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> ये पूछा यूपीएससी ने, पेंगोलिन के बारे में पूछा, हेजहॉग के बारे में पूछा। पेंगोलिन के बारे में इसलिए पूछा क्योंकि चाइना में जो है आ, आ, एक कह सकते हैं कि बड़े परेशान हो गए कि यार पहले तो एक डिजीज आया है ना, कोविड या कोरोना, उसके बाद वहां पर एक और डिजीज स्प्रेड हुआ जो कि एक प्रकार का कह सकते हैं कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन था, वो इस जीव से आता था, किससे? पेंगोलिन से। तो यूपीएससी चूंकि ये न्यूज में था और लग रहा था कि यार एक और कोई पेंडेमिक ना हो जाए, तो वैसी स्थिति में यूपीएससी ने पेंगोलिन के संदर्भ में भी, क्योंकि चाइना में एक बड़ा आउटब्रेक हुआ था, चाइना को कुछ शहरों को क्लोज करना पड़ा था, तो वैसे सिचुएशन में चाइना ने यहाँ पर, सॉरी इंडिया ने उस संदर्भ में अपने यूपीएससी ने क्वेश्चन बना लिया। तो यहाँ तीन चीजों को देख लेते हैं, हेजहॉग, शैल मूलक और वज्रशलक। यूपीएससी ने क्या पूछा है इनके बारे में? पूछा कि यार ये करते क्या है, अपने आप का सर्वाइवल मैकेनिज्म इनका क्या है। ये चूहे जैसा होता है, है ना, लेकिन कोई इसको खा नहीं सकता है क्योंकि क्योंकि ये चूहे के चारों तरफ ना कांटे कांटे उगे हुए हैं। जैसे ये है ना, आराम से भी आराम फरमा रहा है, और जैसे ही कोई टारगेट करता है वो वैसा ही एक राउंड सर्कल में हो जाता है। अब देखिए अभी ये देखिए, और ये कांटे होते हैं, मतलब आप इसको खा नहीं सकते हैं, कोई भी चीज को खा नहीं पाता है। ये इसका सर्वाइवल का मैकेनिज्म है, डिफेंस का मैकेनिज्म है। ये क्या है? जाहक। दूसरा है शैल मूलक, मार्मोट के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये बेचारा, इसके पास ऐसा कोई सिस्टम नहीं है कि सर्कुलर होके अपना कुछ निकाल ले और अपने आप को बचा पाए, सीधा साधा होता है, बड़े आराम से कैच कर लिया जाता है, ठीक है। इसलिए ये one of the most endangered species है, ठीक है। तो ये तो नहीं है, ये इसका कैरेक्टरिस्टिक समझ गए। ये भी देखिए, ये भी अपने आप को सर्कल बना लेता है और इसका भी ऊपर वाला सरफेस बहुत हार्ड होता है, तो कोई भी इसको खा नहीं पाता है क्योंकि पत्थर जैसा लगता है, देखने में पत्थर जैसा लगता है, तो आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। इस तरह से बेचारा अपने आप को सर्वाइव करता है। ये क्या है? वज्रशलक, पेंगोलिन। अब यूपीएससी ने सवाल क्या पूछा है इन तीनों के बारे में? उपयुक्त में से कौन सा, कौन से जीव परभक्षियों द्वारा पकड़े जाने की संभावनाओं को कम करने के लिए स्वयं को लपेटकर अपने सुभेद्य अंगों की रक्षा करता है? लपेट लेता है, सर्कुलर हो जाता है, कैसे भी अपने आप को बचाता है। तो तीनों इमेजेस को देख के क्लियरली नजर आ रहा है, ये पहला वाला और दूसरा वाला, ये बेचारा कहां ही लपेटेगा अपने आप को, लग भी नहीं रहा है कि लपेट पाएगा।
ठीक है? तो फ़र्स्ट और थर्ड इसका राइट आंसर होगा। अब हमको खोजना है कि फ़र्स्ट और थर्ड कहाँ पर है तो डी में मिल गया D is the right answer तो ट्वेंटी थर्ड का जो राइट आंसर है, वो है <coughs> डी है ना? Discover world life dot com में इसके बारे में चर्चा हो रही थी कि जो चाइना में आउटब्रेक हुआ तो उसके संदर्भ में यूपीएससी ने क्वेश्चन बनाया यहाँ से। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं 24 का। 24 वनों पर न्यूयॉर्क घोषणा पत्र। इसके बारे में थोड़ा सा बता देते हैं और फिर आप इसको बड़े आराम से एलिमिनेट करके कर सकते हैं। देखिए यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल ने न्यूयॉर्क में 2014 में एक मीटिंग बुलाई। मीटिंग बुलाने का पर्पज ये था, वो कह रहे थे कि यार दुनिया भर में ना पेड़ों की संख्या बहुत कम हो रही है और बड़ी तेज़ी से पेड़ों को काटा जा रहा है। और खास करके जो ट्रॉपिकल कंट्रीज़ हैं वो कह रहे हैं कि यार दुनिया के लंग्स तो हम ही हैं। अमेजन कह रहा है कि सबसे ज़्यादा पेड़ हमारे पास है, लेकिन इसका फ़ायदा क्या है? कार्बन सिंक तो हम है दुनिया के, लेकिन उसके लिए क्या मुझे सपोर्ट किया जा रहा है? ग्रीन क्लाइमेट फंड से क्या मुझे फंड मिलता है? पैसे मिलते हैं? तो ये क्या कर रहे हैं कि अपने अपने फॉरेस्ट को क्लीन करके इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को प्रमोट कर रहे हैं। और इससे पूरी दुनिया भर में डिफॉरेस्टेशन का पेस तेज हुआ है। अगर लास्ट टू थ्री इयर्स को देखें तो अमेजन रेन फॉरेस्ट में एक साल में पचहत्तर हज़ार बार फॉरेस्ट फायर हुआ है। एक साल में। सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड टाइम्स किसी भी जगह पे नेचुरल तरीके से पचहत्तर हज़ार बार फॉरेस्ट फायर नहीं हो सकता है। वो एक प्रकार से एक अटेम्प्ट है गवर्नमेंट की तरफ़ से कि आप करिए मतलब वहाँ की जो भी लोकल कम्युनिटीज हैं उनको सपोर्ट किया जा रहा है, ताकि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बढ़े इंप्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो, ठीक है? ये एक चिंता का विषय है ओवरऑल ग्लोबली क्योंकि दुनिया भर में इमेजिन करिए कि अगर यूरोपियन यूनियन फ्यूल को बर्न कर रहा है तो CO2 carbon dioxide green house gases का एमिशन कर रहा है। अगर दुनिया एमिशन करना भी बंद कर देगी और केवल आप फॉरेस्ट को कट करते रहेंगे, तब भी CO2 को आप जो है रिलीज़ करते रहेंगे। कार्बन के सिंक का इंपॉर्टेंट सोर्स है फॉरेस्ट और खास करके ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट और उसमें लगातार डिफॉरेस्टेशन का रेट बहुत फास्ट था। तो ऐसे में एक टारगेट बनाया गया, कुछ दुनिया के देश इकट्ठे हुए 37 कंट्रीज़ उन्होंने टारगेट बनाया कि हमको इस पूरे प्रोसेस को पहले तो रोकना है, फिर रिवर्स करना है। रिवर्स करना है का मतलब है कि पेड़ काटने की जगह पेड़ ज़्यादा लगाए जाने चाहिए। तो इस तरह से उन्होंने 2020 2030 तक कुछ टारगेट्स फिक्स किए। क्लियर है? उसी के संदर्भ में बात कही गई है, क्या भारत इसका हिस्सा था? तो भारत कह रहा है कि यार हम ऐसी चीज़ों का हिस्सा नहीं बनेंगे, हमको मालूम है United Nation Convention on Law ये यूएनएफसीसी है United Nation Convention United Nation Framework Convention on Climate Change के तहत जो डिबेट डिस्कशन हो रहे हैं, मैं उसका हिस्सा हूँ। कॉप 26 में ग्लासगो में अगले महीने मीटिंग होने वाली है, मैं उसमें अपना ज़िम्मेदारी निभाऊँगा।
ये डेवलप कंट्री के अपने एजेंडा के साथ में नहीं रहूँगा तो India is not a partner of it ठीक है? अब इस संदर्भ में दो तीन स्टेटमेंट लिखे हुए हैं। 2014 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु शिखर सम्मेलन में पहली बार इसका समर्थन किया गया था तो 2014 में क्लाइमेट चेंज का समिट हुआ था, वहाँ पर यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल ने प्रपोज किया था इसको। तो बात तो ठीक है। दूसरा, इसमें वन के हास को रोकने के लिए एक वैश्विक समय रेखा का समर्थन किया गया है। वन के हास को रोकने के लिए एक वैश्विक समय रेखा का समर्थन किया गया है यह भी बात ठीक है। यह वैध रूप से आ, मतलब समय रेखा का समर्थन किया गया है 2020 तक इस प्रोसेस को स्लो करना है 2030 तक रिवर्स करना है ज़्यादा पेड़ लगाने हैं ये सब क्या है टाइमलाइंस ही है। तो दूसरा स्टेटमेंट भी ठीक हो गया। तीसरा यह वैध रूप से बाध्यकारी अंतरराष्ट्रीय घोषणा है। बाध्यकारी नहीं है बाइंडिंग नहीं है है ना वॉलेंट्री है। तो तीसरा स्टेटमेंट तो गलत हो गया। यह सरकारों बड़े कंपनियों और देशी समुदाय द्वारा समर्थित है। दुनिया के कंट्री सपोर्ट कर रहे हैं private organisations national organisation civil society सबके सपोर्ट से ये किया जा रहा है। तो ये भी स्टेटमेंट ठीक है। पहला, दूसरा, चौथा स्टेटमेंट ठीक हो गया। पांचवा है, भारत इसके प्रारंभ के समय से हस्ताक्षरकर्ताओं में से एक था। हम इसका हिस्सा नहीं है, अभी भी इसका हिस्सा नहीं। तो इसका मतलब है कि पहला, दूसरा और चौथा, ये स्टेटमेंट ठीक है और ये हमको कहाँ मिल रहा है? ए में। तो 24 का राइट आंसर क्या होगा? A is the right answer. चलिए मूव करते हैं। डाउन टू अर्थ में इसके बारे में चर्चा हुई थी। डिफॉरेस्टेशन के संदर्भ में यूएस कंसर्न था और चाहता था कि डिफॉरेस्टेशन को रोका जाए तो मीटिंग करना चाहता था, तो न्यूज में था। एक क्वेश्चन और है, न्यूरो डिजेनरेटिव, ये भी एक प्रकार का पॉल्यूशन है, है ना। पॉल्यूशन के संदर्भ में सवाल बनाया गया है। तांत्रिका अपहास न्यूरो डिजेनरेटिव समस्याओं के उत्तरदायी माने जाने वाले मैग्नेटाइट कण पर्यावरणीय प्रदूषकों के रूप में निम्नलिखित में से किससे उत्पन्न होते हैं? तो ये यही कह रहा है कि मैग्नेटाइट है ना, या मैग्नेटिक जो इंटरफेरेंसेस क्रिएट होते हैं उससे अल्जाइमर जैसे डिजीज होते हैं, ऐसा आज का रिसर्च कहता है। मतलब जो मैग्नेटाइट होता है वो आयरन का ही एक हिस्सा है, हमारे ब्रेन में अगर वो इकट्ठा होता रहता है तो अल्जाइमर जैसी स्थिति को जन्म देता है। क्लियर है? अब सवाल क्यों बना यार ये मैग्नेटाइट, अल्जाइमर और ये न्यूरो डिजेनरेटिव डिजीज, ये यूपीएससी ने क्यों बनाया? ये इसलिए बनाया क्योंकि देश में 5G के ट्रायल्स हो रहे हैं और 5G के ट्रायल्स में आपने देखा होगा कि देश के कई हिस्सों में इसका विरोध भी हो रहा है। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज में भी लोग अलग अलग तरीके से उसमें अपने इंफॉर्मेशन को शेयर कर रहे हैं कि ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ऐसा होगा, वो होगा। क्लियर है? लेकिन इसके कुछ सीरियस कंसर्न्स भी हैं। सीरियस कंसर्न्स क्या हैं? तो सीरियस कंसर्न्स यही हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होते हैं जो आप टेलीकम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होते हैं।
और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स अगर होते हैं तो मैग्नेटिक वेव्स के इंटरफेरेंस से ऐसे अल्जाइमर डिजीज हो सकते हैं। इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है उसके लिए एक मतलब रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाती है कि जो भी टेलीकम्युनिकेशन के टावर्स हैं उनका रेडिएशन का लेवल कितना होना चाहिए। अगर उससे ज्यादा के रेडिएशन के लेवल्स मिलते हैं तो उन टावर्स को वहां से अनइंस्टॉल किया जाता है। तो ये सारी चीजें न्यूज में थी। तो इस संदर्भ में यूपीएससी ने सवाल बनाया, क्वेश्चंस क्रिएट किया कि तांत्रिक अपहास या न्यूरोडिजेनरेटिव डिजीज किससे किससे हो सकता है या ऐसे मैग्नेटिक चीजें कहां कहां से रिलीज होती है। तो मोटर गाड़ी का जो ब्रेक है उस ब्रेक में भी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी का इस्तेमाल होता है, तो वहां से भी ऐसे स्मॉल और फ्रैक्शन ऑफ पार्टिकल्स वहां से रिलीज होते हैं, तो वो भी एक है। मोटर गाड़ी का इंजन इसी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी से उसका भी, वो भी एक प्रकार का जनरेटर ही तो है, तो वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रॉपर्टीज की वहां पर भी इस्तेमाल होता है, ये भी है। घरों में प्रयोग होना होने वाला माइक्रोवेव, कभी माइक्रोवेव को नट बोल्ट से खोल के देखिएगा, चारों तरफ चुंबक ही चुंबक नजर आएंगे आपको, है ना, मैग्नेट ही मैग्नेट नजर आएंगे, तो वहां से भी वो रिलीज होता है। बिजली के संयंत्र वहां से भी होता है, टेलीफोन के लाइन वहां से भी होता है, सब होगा इसका आंसर, सबको टिक कर दीजिएगा। One two three four five, तो 25 का जो राइट आंसर होगा वो डी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, गार्जियन में ये था, मतलब अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन था, बहुत ज्यादा हमारे भी देश में इसके बारे में चर्चा नहीं हो रही थी न्यूरो न्यूरो डिजेनरेटिव के संदर्भ में। न्यूरो डिजेनरेशन के संदर्भ में गार्जियन में एक अच्छा आर्टिकल पब्लिश हुआ कि जो लोग गुजर गए थे तो उनके ब्रेन में काफी ज्यादा मैग्नेट या मैग्नेटाइट देखा गया था और वो अल्जाइमर से भी पीड़ित थे, तो वहां पर इसको उससे लिंक किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा जीव निस्पंदक भोजी है, फिल्टर फीडर है। फिल्टर फीडर का मतलब होता है कि जो भी वेस्ट हम क्रिएट कर रहे हैं उसमें वो अपने लिए कुछ रिसोर्स खोज लेता है, ठीक है। तो इसका मतलब है एक, एक तरह से जो भी वेस्ट क्रिएट हो रहा है या एनवायरनमेंट में जो भी वेस्ट जा रहा है उसको वो कम करने में, फ़िल्टर करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण है ऑयस्टर। ऑयस्टर क्या होता है आप देखे होंगे, है ना। ऑयस्टर का मतलब क्या होता है, जिसमें मोतियां होती हैं उसको क्या कहते हैं उसको, सीप। नहीं, सीप नहीं, ठीक है, ऑयस्टर, ऑयस्टर ही रहने दिए। यहां लिखा है क्या कहीं ऑयस्टर? सीप, हाँ लिखा तो है, सीप या ऑयस्टर। तो ये क्या करते हैं, है ना, कुल मिला के अगर देखा जाए तो उनके पेट में एक मोतियां बनती हैं। कैसे बनती हैं? वो लगातार जो भी पानी होता है उस पानी को सक करते रहते हैं, उससे वो न्यूट्रिएंट लेते हैं और जो भी उसमें से मान लीजिए कि पार्टिकल्स आ गए, कुछ स्टोन्स आ गए, तो उसके बॉडी में चला जाता है, तो उसको रोल करता रहता है। वही रोल करते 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 वो उसको डिस्क्रीट करता है तो मोती के रूप में बाहर आता है। ऑयस्टर कल्चर को हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या ट्राइफेड नाम की एक संस्था है, ट्राइबल फेडरेशन, जो ट्राइबल प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना चाहती है, झारखंड में ऑयस्टर कल्चर को हम प्रमोट कर रहे हैं। तो उस संदर्भ में ऑयस्टर कल्चर काफी न्यूज में था कि ट्राइबल एरियाज के डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ऑयस्टर कल्चर को प्रमोट करना चाहिए। तो यहां पर ऑयस्टर को लेके यूपीएससी ने क्वेश्चन क्रिएट किया, ठीक है। चलिए, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सीप या ऑयस्टर। मूव करते हैं आगे। निम्नलिखित जैव रासायनिक चक्रों में से यहाँ पर कुछ चक्र का नाम है, नाइट्रोजन साइकिल, फास्फोरस साइकिल, इस तरह से कुछ साइकिल्स के नाम है। सल्फर चक्र है ना, और ये कह रहा है कि ये जो साइकिल्स हैं, जो भी न्यूट्रिशन के साइकिल्स हैं, ये अपक्षय चक्र में प्रवेश करने वाले पोषक तत्वों के निर्मुक्त होने का मुख्य स्रोत है। निम्नलिखित जैव रासायनिक चक्रों में से किसमें चट्टानों का अपक्षय होके, स्टोन्स का वेदरिंग होके ऐसे पोषक तत्व रिलीज होते हैं? मतलब स्टोन की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है, यानी कि स्टोन जो टूट रहे हैं या जो डिग्रेड हो रहे हैं, उनका जो वेदरिंग हो रहा है, उनका जो इरोजन हो रहा है, उस पूरे प्रोसेस में उनसे न्यूट्रिशन का रिलीज होता है और वही फास्फोरस एनिमल्स प्लांट्स कंज्यूम करते हैं और वो डेड होने के बाद दोबारा रिलीज करते हैं। क्लियर है? तो ये साइकिल पूछ रहा है, चट्टानों से कौन से रिलीज होते हैं? तो फास्फोरस, एनपीके, तीन प्रकार के फर्टिलाइजर्स होते हैं, नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर, फास्फोरस और पोटाश। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लगातार प्रमोट कर रहा है। बस 10 मिनट के लिए शांत हो जाइए आप लोग, सिर्फ 10 मिनट के लिए, सिर्फ 10 मिनट्स के लिए आप लोग शांत हो जाइए, ठीक है? 10 मिनट में दो चार पांच क्वेश्चन हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो प्रमोट किया जा रहा है वो है आत्मनिर्भर भारत। देखिए हमारे देश में एनपीके तीन फर्टिलाइजर्स हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश। नाइट्रोजन मतलब यूरिया, सेल्फ सफिशिएंट है, ओवर प्रोडक्शन करते हैं। फास्फोरस इसमें हम पूरी दुनिया भर से इंपोर्ट करते हैं, हम सेल्फ सफिशिएंट नहीं है। पोटाश इसमें हम सेल्फ सफिशिएंट नहीं है। और बैलेंस फर्टिलाइजर का यूटिलाइजेशन क्या है? N P K four is to two is to one का रेशियो होना चाहिए। और फास्फोरस का हम प्रोडक्शन में सेल्फ सफिशिएंट नहीं है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फास्फोरस का या फॉस्फेट फर्टिलाइजर का प्रोडक्शन बढ़ाना चाहता है, उसमें आत्मनिर्भर होना चाहता है। और इस पूरी प्रक्रिया में फास्फोरस न्यूज में था, तो यूपीएससी ने उसको इकोसिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन क्रिएट करके फास्फोरस साइकिल पे क्वेश्चंस क्रिएट किया, ठीक है। कौन सा था ये क्वेश्चन क्रिएट किया, फास्फोरस साइकिल, ठीक है। तो यहां पर फास्फोरस साइकिल भी बना दिया आपके लिए कि फास्फोरस साइकिल क्या है। तो कुछ नहीं है, यही है कि जो स्टोन्स हैं या जो रॉक्स हैं उनके ब्रेकडाउन से फास्फोरस जो उनमें है वो रिलीज होता है, प्लांट्स एनिमल्स उसको कंज्यूम करते हैं और गुजरने के बाद वो दोबारा रिलीज होते हैं, तो ये फिर उसका साइकिल हो जाता है। इस तरह से ये फास्फोरस साइकिल है। तो हम चाहते हैं कि रॉक से या रॉक फॉस्फेट को आ, का प्रोडक्शन करके इंडिया आत्मनिर्भर उसमें हो। तो यहां पर ये सवाल बना, यहां पर सी इसका राइट आंसर होगा। 28 का जो सवाल है, ये 28 नंबर का जो सवाल है, इसमें डेट्रीवोर के संदर्भ में है कि इनमें से कौन कौन से जो है डेट्रीवोरस है मतलब जो आ, कह सकते हैं आ, जो पर्यावरण में कोई भी चीज खराब होकर पहुँच रही है उसको वो कंज्यूम करते हैं, है ना। तो यहाँ पर तीन चार चीजों का नाम है, बेसिक सवाल है या बेसिक टॉपिक है, एनसीईआरटीज में वो कवर है, Vision IAS के टेस्ट सीरीज में भी इसको इंक्लूड किया गया था, ठीक है। केचुआ यही करता है, है ना। माना जाता है ना कि केचुआ अगर जिस भी जमीन में है तो वो जमीन फर्टाइल होगी। क्यों? क्योंकि जितने भी आप कह सकते हैं कि पॉल्यूटेंट्स होते हैं उसको कंज्यूम करने या एक तरीके से ऑक्सीजनेटेड करने का काम करता है सॉइल को, तो इसकी भूमिका है, तो ये होगा। इसके अलावा और क्या हो सकता है? इसके अलावा इसका एक मिलीपेड और वुड लाइस, ये तीनों के तीनों जो हैं ये जमीन के अंदर रहने वाले प्राणी हैं, अर्थ वॉर्म की तरह ही होते हैं, अर्थ वॉर्म की तरह ही फिल्टर का काम करते हैं। बाकी इसकी चर्चा नहीं कर रहे हैं, जेलीफिश क्या होता है और सी हॉर्स क्या होता है, ये जमीन के ऊपर रहते हैं। और बाकी केचुआ, मिलीपेड और वुड लाइस, ये तीनों जमीन के नीचे रहते हैं और जो भी लैंड पे पॉल्यूशन होता है उसको लगातार वैसे मटेरियल्स को डिग्रेड करने का काम करते हैं। तो वन, फाइव और थ्री, जिसमें होगा वन थ्री फाइव, सी इसका राइट आंसर होगा, ट्वेंटी एट का सी इसका राइट आंसर होगा। एक ये क्वेश्चन देख लेते हैं यूएनईपी से रिलेटेड। यूएनईपी के द्वारा समर्थित कॉमन कार्बन मैट्रिक को किसके लिए विकसित किया गया है? कॉमन कार्बन मैट्रिक है ना, इसको किसके लिए विकसित किया गया है? तो इसका पर्पज ये है कि जितने भी बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटीज हो रही हैं, जैसे मान लीजिए कि हम ही हम एक बिल्डिंग में हैं अभी, एक बिल्डिंग में हम यहाँ पर अवस्थित हैं। इमेजिन करिए कि अगर यहाँ पर एसी चल रहा है, लाइट जल रहे हैं, है ना, तो कितना ज्यादा कार्बन का यहाँ से एमिशन हो रहा होगा। अगर हम एकदम एग्जैक्टली दुनिया भर में जितने भी बिल्डिंग्स हैं उनके एमिशंस को हम कर पाए तो हम बड़े आराम से बता सकते हैं कि एक्यूरेटली बता सकते हैं कि कितना एमिशन हर दिन पर डे रिलीज हो रहा है। इसको टारगेट करना है, इसको समझना है, और यही है यूएनईपी के द्वारा समर्थित कॉमन कार्बन मैट्रिक, सबके लिए एक, खास करके जो भी बिल्डिंग्स हैं उससे जो एमिशंस रिलीज हो रहे हैं हम उसको एक्यूरेटली डिटेक्ट कर पाए, तब जाके हम एग्जैक्टली पता कर पाएँगे कि एनवायरनमेंट में कितना कार्बन या ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन एग्जैक्टली हो रहा है। अभी एस्टिमेट है, यही है आपका कार्बन, कॉमन कार्बन मैट्रिक। तो यहाँ पर जो भी डी स्टेटमेंट ये फिट बैठे उस पर आपको टिक कर देना है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि संपूर्ण विश्व में निर्माण कार्यों के कार्बन पदचिन्ह का आकलन करने के लिए, तो यही कह रहे थे कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज, बिल्डिंग्स, उसमें जो भी निर्माण चल रहा है, जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज चल रही हैं, उससे कितना कार्बन रिलीज हो रहा है उसको हमको डिटेक्ट करना है, और यही कॉमन कार्बन मैट्रिक है। तो यहाँ पर राइट आंसर जो है 29 का ए होगा, क्योंकि मैंने कॉन्सेप्ट आपको बता दिया, बाकी हमको देखने की जरूरत नहीं है। <clears throat> थर्टी के क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। निम्नलिखित समूहों में से किनमें ऐसी जातियाँ होती जो अन्य जीवों के साथ सहजीवी संबंध बनाना पसंद करते हैं, है ना? तो यहाँ पर दो तीन प्रकार के जीवों के नाम दिए हुए हैं, प्रोटोजोआ, फेजाई और नाइडेडेरिया या नाइडेरिया। ये तीन प्रकार के जो है, ये सब के सब सिंगल सेल, डबल सेल या वो हैं। और यहाँ पर कवक, प्रोटोजोआ जो है वो फेंजाई जो है वो लाइकन का निर्माण कर देता है। प्रोटोजोआ के साथ मिलके, फेजाई के साथ मिलके लाइकन का निर्माण करता है। नाइडेरिया जो है वो कह सकते हैं कि जुजेंथले के साथ मिलके, जुजेंथले के साथ मिलके कोरल रीफ्स के फॉर्मेशन में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। कोरल रीफ्स जिसको कहा जाता है कि rain forest of the ocean, वो इसके बिना संभव नहीं है, क्योंकि नाइडेरिया जुजेंथले के साथ रहता है, जुजेंथले फाइटोप्लैंक्टन के साथ रहता है, और उस पूरी सॉरी हाँ फाइटोप्लैंक्टन को खाने के लिए मछलियाँ हो जाती हैं, जुजेंथले नाइडेरिया के साथ रहता है और नाइडेरिया को उससे भोजन मिलता है और सर्वाइवल जुजेंथले को मिल जाता है इसके इसके द्वारा। और ये दोनों कहाँ रहते हैं? इन दोनों के लिए प्रोटेक्शन का होम कोरल रीफ्स हो जाते हैं। कोरल रीफ्स का जो कलर होता है, अलग अलग रंग होता है, वो जुजेंथले के कारण होता है। या कोरल रीफ्स अपना खाना खुद नहीं बना सकते हैं, जुजेंथले उनको खाना देता है। तो नाइडेरिया जुजेंथले को, जुजेंथले कोरल रीफ्स को, इस पूरे प्रक्रिया में इकोसिस्टम का डेवलपमेंट होता है। तो तीनों यहाँ पर राइट आंसर होंगे, वन टू थ्री। तो इसका डी इसका राइट आंसर होगा। सिंपल क्वेश्चन है, एनसीईआरटी से क्वेश्चन यूपीएससी के द्वारा फ्रेम किया गया था, हमने भी विजन के टेस्ट सीरीज में इसको इंक्लूड किया है, ठीक है। ताड़ के तेल के संदर्भ में एक क्वेश्चन पूछा गया है, दो तीन क्वेश्चन और हैं, अपेक्षाकृत जल्दी हो जाएँगे। ताड़ का तेल, पाम ऑयल, इंडिया सबसे ज्यादा कंज्यूमर है पाम ऑयल का पूरी दुनिया भर में। सबसे ज्यादा हम मलेशिया और इंडोनेशिया से मंगाते थे। मलेशिया ने थोड़ा सा हमको तंग किया आर्टिकल 370 पे, कहने लगा कि कश्मीर के इशू पे वो पाकिस्तान का समर्थन कर रहा था, हमने उसका दाना पानी बंद कर दिया, पाम ऑयल मंगाना मलेशिया से बहुत कम कर दिया, ठीक है। और हमने कहा कि अब हम खुद ही पाम ऑयल प्रोड्यूस करेंगे, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पाम ऑयल को लेकर पॉलिसी बनाई कि नॉर्थ ईस्ट में हम पाम, मतलब मलेशिया में जैसा क्लाइमेटिक कंडीशन है वैसा हमारे नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में है, तो क्यों ना हम अपने पाम ऑयल का प्रोडक्शन यहाँ से करें। तो उस पूरी स्थिति में पाम ऑयल का प्रोडक्शन यहाँ से हो रहा है, मतलब न्यूज में है, अभी शुरू नहीं हुआ है, नॉर्थ ईस्ट न्यूज में। तो यहाँ पर यूपीएससी ने यही पूछा कि ताड़ का तेल वृक्ष दक्षिणी पूर्वी एशियाई देशों में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, तो नहीं, ये यहाँ का नेटिव प्लांट नहीं है। नेटिव प्लांट ये वेस्टर्न अफ्रीका का है। वेस्टर्न अफ्रीका से ब्रिटिशर्स ने इसको मलेशिया और इंडोनेशिया में इंट्रोड्यूस किया था। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा, ताड़ का तेल लिपस्टिक इत्र बनाने के लिए उपयोग होता है, तो आप ऐसे जो भी कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स हैं उसका किसी का भी नाम ले लीजिए, सबके लिए इस्तेमाल होता है। साबुन, साबुन से लेके सोप से लेके जो भी मर्जी आपका नाम है, किसी चीज का भी नाम ले लीजिए, कॉस्मेटिक में सबके लिए इस्तेमाल होता है। तो दूसरा भी ठीक है। ताड़ के तेल का उपयोग जैव डीजल के रूप में, बायोडीजल के रूप में भी इसको अल्टरनेटिव के रूप में देखा जा रहा है, तो ये भी स्टेटमेंट ठीक है, है ना, कि पाम ऑयल का प्रोडक्शन जो है आ, काफी ज्यादा अगर देश में बढ़ जाएगा तो हम उसका इस्तेमाल बायोडीजल के लिए भी कर सकते हैं।
नॉर्थ ईस्ट के बारे में कि क्यों नॉर्थ ईस्ट में बायोडीजल नॉर्थ ईस्ट में पाम ऑयल उगाना चाहिए तो हम कह रहे हैं कि नॉर्थ ईस्ट का इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो सकता है, हम ऑयल में सेल्फ सफिशिएंट हो सकते हैं, भारत क्लाइमेट चेंज में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है सीओ के एमिशंस को हम रोक सकते हैं बायोडीजल के या जैव डीजल के रूप में। तो दूसरा स्टेटमेंट ठीक है, तीसरा स्टेटमेंट ठीक है, पहला स्टेटमेंट गलत है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? दूसरा और तीसरा B is the right answer ठीक है? मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ़। विजन के टेस्ट सीरीज़ में हम लोगों ने इस क्वेश्चन को इंक्लूड किया था। हिंदू में भी आर्टिकल इसको लेके आया हुआ था, आया हुआ था। मलेशिया के साथ जब हमारा विवाद चल रहा था तो गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया ने कहा कि हम पाम ऑयल का जो है प्रोडक्शन अपने देश में ही करेंगे, नॉर्थ ईस्ट को हम टारगेट कर रहे हैं, सेम क्लाइमेटिक कंडीशन है, वहाँ पर हम इसको एनवायरमेंटलिस्ट इसका अपोज कर रहे हैं क्योंकि पाम ऑयल एक इन्वेजिव स्पीसीज है। क्यों है उसको कभी चर्चा करेंगे। <clears throat> 59 क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर के रिलेटेड है, ठीक है। अब इसमें ज्यादा चर्चा नहीं कर रहे हैं, इसको देखिएगा, काफी लंबी चर्चा हो गई है। इकोनॉमिक्स की चर्चा भी आपकी सर आपके साथ करेंगे। तो क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर में इसका जो राइट आंसर होगा वो सारे स्टेटमेंट इसके ठीक है, इसलिए चर्चा नहीं कर रहे हैं, तीनों स्टेटमेंट ठीक है, वन टू थ्री ये तीनों स्टेटमेंट राइट है, तो इसकी चर्चा नहीं कर रहे हैं, ठीक है। यहां पर एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। मोरिंगा, आप ड्रम स्टिक का पेड़ देखे होंगे या नहीं भी देखे होंगे तो ड्रम स्टिक तो खाए होंगे कभी, है ना। तो ड्रम स्टिक के पेड़ को मोरिंगा कहते हैं, ठीक है। न्यूज में क्यों है? न्यूज के कारण यह है कि कोविड के क्राइसिस में माना गया कि ड्रम स्टिक का या ड्रम स्टिक के जो बीज हैं, उसके जो सीड्स हैं, उनका मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हैं, है ना, उनमें प्रोटीन की मात्रा बहुत ज्यादा है। और आपने सुना होगा कि कोविड के क्राइसिस में या अगर किसी को कोरोना हुआ है तो आपको प्रोटीन खूब लेने के लिए कहता है। This is one of the simplest form of protein. तो मोरिंगा के सीड्स को क्रश करके उसके मेडिसिनल वैल्यूज हैं, उसको यूज किया जाता है। चाइना में जब आउटब्रेक बहुत ज्यादा हुआ तो we are the largest exporter of moringa, या सहजन का जो पेड़ है उसका जो सीड्स है उसका we are we are the largest exporter. India का एंडेमिक है, भारत में ही पाया जाता है, ठीक है। तो इसका जो रेट है लगभग 700 टू 800 रुपीज पर केजी के रेट से हम इसको एक्सपोर्ट करते थे। चाइना में जब आउटब्रेक हुआ तो चाइना ने कहा कि यार सब हम ही को दे दो आप, एंड we have sold और exported at the rate of 2500 3000 पर केजी के रेट से हमने चाइना को एक्सपोर्ट किया। तो ये न्यूज में था मोरिंगा कि यार चाइना इतना ज्यादा क्यों मंगा रहा है, है ना, ऐसा इसमें क्या है कि चाइना इतना सारा एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर रहा है। तो फिर उसके बारे में काफी सारे आर्टिकल्स आए कि सहजन जो है this is one of the best, कि अगर किसी को कोविड हुआ है तो उसकी रिकवरी के लिए बेस्ट पार्ट है। तो इस संदर्भ में एनवायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से यूपीएससी ने मोरिंगा पे क्वेश्चन बनाया। मोरिंगा सहजन वृक्ष का एक फलीदार सदापर्णी वृक्ष है। सहजन वृक्ष का एक फलीदार सदापर्णी वृक्ष है, है ना, सदापर्णी। अब ये ये स्टेटमेंट गलत है। सदापर्णी, सदापर्णी का मतलब है कि जो साल भर पेड़ रहता है, अपने पत्तों को गिराता नहीं है, ऐसा नहीं है। इंडिया का अधिकतर जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो क्या है, वो आ, आ, आप कह सकते हैं कि सेमी एरिड है, एरिड कंडीशंस भी हैं, है ना। एवरग्रीन वाले फॉरेस्ट ना होके ट्रॉपिकल फॉरेस्ट भी है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये कहना कि सदा पड़नी है, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, क्योंकि अलग अलग क्लाइमेटिक कंडीशंस में हमको मिलता है। और ये पत्ते नहीं गिराता ऐसा नहीं है, सबसे ज्यादा पत्ते गिरते हैं इससे। कभी आप गाड़ी वाड़ी खड़ा कर दें इसके तो नेक्स्ट डे देखेंगे कि पत्तों पत्तों से आपकी गाड़ी भर गई है। तो हमेशा अपने शेड्स करते रहते हैं प्लांट्स को, आ, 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 अपने आ, उसको लीव्स को। तो पहला वाला स्टेटमेंट थोड़ा गलत है। दूसरा, इमली का पेड़ दक्षिण एशिया का स्थानिक वृक्ष है, हम इस्तेमाल बहुत करते हैं और खास करके ट्राइबल एरियाज में सबसे पॉपुलर है ये इमली, है ना। इमली का पानी और चावल खाते हैं लोग, क्योंकि आ, काफी पेड़ क्लाइमेटिक कंडीशंस हमारा उसके अनुकूल है। लेकिन ये पेड़ भारत में एंडेमिक नहीं है, ये वेस्टर्न अफ्रीका के पार्ट से भारत में इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। तो ये दूसरा वाला स्टेटमेंट कि इमली का पेड़ दक्षिण एशिया का स्थानिक वृक्ष है, इस स्टेटमेंट गलत है, वेस्टर्न अफ्रीका से इंट्रोड्यूस किया गया है। तीसरा, भारत में अधिकांश इमली लघु वन, वन उत्पाद, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस, लघु वन उत्पाद, माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस। इमली के पेड़ से इमली को तोड़ लेंगे तो इम, तो इमली के पेड़ को नुकसान क्या होगा? कुछ नहीं। तो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस, जंगल से अगर आप ऐसी चीजों को कलेक्ट भी करते हैं तो जंगल को आप नुकसान नहीं पहुंचा रहे हैं। तो जंगल में जो अगर आप मान लीजिए कि फॉरेस्ट ऑफिसर हैं तो आप ऐसे प्रोडक्ट्स को प्रमोट करते हैं कि आप कर सकते हैं, आप जाके उसको ला सकते हैं। माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस, जिससे पेड़ को कोई हानि नहीं होती है, फॉरेस्ट को का कोई डिग्रेडेशन नहीं होता है, ऐसे प्रोडक्ट को आप फॉरेस्ट से कलेक्ट करने का अधिकार दिया गया है, ऐसे को हम लघु वन उत्पाद कहते हैं। तो इमली से क्या नुकसान हो जाएगा अगर थोड़ा बहुत वहां से ले आएंगे तो, क्लियर है। तो ये माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस का हिस्सा है। जैसे आपने सुना होगा बीड़ी बनता है, बीड़ी के लिए तेंदू पत्ता का इस्तेमाल होता है। तेंदू पत्ता ट्राइबल एरियाज में होता है, छत्तीसगढ़ झारखंड के इलाके में। तो आप पत्तों को कलेक्ट करते हैं, सूखे पत्तों को, उसी से बीड़ी बनता है। तो सूखे पत्तों को कलेक्ट करके आप उससे बीड़ी बनाते हैं, वो भी माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस है, इंप्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को क्रिएट करता है और फॉरेस्ट को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। तो भारत में अधिकांश इमली लघु वन उत्पाद है तो है, तो तीसरा स्टेटमेंट तो ठीक हो गया। चौथा, भारत इमली और मोरिंगा के बीज का निर्यात करता है तो करते हैं, है ना, अभी चीन को सबसे ज्यादा दिया है, तो ये स्टेटमेंट भी ठीक है। और इमली का भी हम करते हैं एक्सपोर्ट, तो थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट ठीक है। फिफ्थ स्टेटमेंट, मोरिंगा और इमली के बीजों का उपयोग जैव ईंधन के उत्पादन में हो सकता है। अभी पता चला है कि this is one of the most efficient biofuels अगर इसका इस्तेमाल होता है तो। तो थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, ये तीनों स्टेटमेंट ठीक है, फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट गलत है। तो यहां पर <clears throat> जहां जहां पर भी फर्स्ट हो उसको एलिमिनेट कर दीजिए, तब भी आंसर तक पहुंच जाएंगे। तो B is the right answer, third, fourth और फिफ्थ।
ठीक है? ये इंडियन एक्सप्रेस में ये आर्टिकल कवर्ड था, वहाँ से ये बनाया गया है। हम लोगों ने ये क्वेश्चन नहीं बनाया था इस पे, ठीक है? ये कुछ इश्यूज हैं जो इन्वायरमेंट के संदर्भ में पूछा गया है। लगभग पंद्रह ऐसे सवाल हैं। सवालों को देख के आपको बहुत ही क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा कि इकोसिस्टम इकोसिस्टम से जुड़े हुए ऑटोट्रॉप्स या जो फ़ूड चेन फ़ूड वेब के हिस्से हैं, उसके ऊपर सवाल है। जो ओवरऑल न्यूट्रिशन का साइकिल है, उस पर क्वेश्चन है। पॉल्यूशन से रिलेटेड इश्यूज पे क्वेश्चन है है ना? और जो कुछ करंट के इश्यूज हैं, है ना इन्वायरमेंट के संदर्भ में, जैसे कि मोरिंगा है है ना, इन सब चीजों पे, ऐसे पे भी क्वेश्चंस काफी ज्यादा बनाया गया है। बायोडाइवर्सिटी के संदर्भ में, जैव विविधता के संदर्भ में भी पेंगोलिन वाला जो सवाल है वो है। लगभग लगभग इन्वायरमेंट के सारे टॉपिक्स को टच किया गया है और इसी तरीके से आप इन चीजों को तैयार करें, ठीक है। अब थोड़ी देर में आपके साथ सुनील सर इकोनॉमिक्स के सेक्शन का आ, के पे विस्तृत एक चर्चा करेंगे, ठीक है। All the best.